नमस्कार, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। क्या हाल चाल, कैसे हो आप सभी लोग? क्या मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है? मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं एक बार फिर से UPSC Wallah Foundation चैनल पर। और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हम डिस्कस करने जा रहे हैं और वो है Nazism and the rise of Hitler को लेकर। काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन है, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है ये आपका एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरी आवाज होपफुली आप सभी लोगों को बहुत अच्छे से आ रही होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्त, मेरे साथ साथ बने रहना और सारी चीजें एक साथ जैसे बताता जा रहा हूं वैसे वैसे लिखते रहना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए। अब देखो यार, कहानी सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक लड़का था जिसका नाम था हेलमुत, ठीक है। एक लड़का था जिसका नाम था हेलमुत। कहानी सुनना। अब हेलमुत जो है वो रात में उठता है तो वो अपने माँ-बाप को, अपने फादर मदर को वो बात करता हुआ सुन, वो, अ, बात करते हुए सुन लेता है। अपने माँ-बाप को बात करते हुए सुनता है। फादर जो है हेलमुत के, वो मदर से कह रहे थे कि अब वो समय आ गया है जब मैं तुमको भी जहर दे के मार दूं और खुद भी जहर खा के मर जाऊं। मतलब एक तरह से वो कह रहे थे कि तुमको भी मार दूं और खुद भी मर जाऊं। हेलमुत ये बात को सुनकर घबरा जाता है। तो उसके फादर एक्चुअली बोल क्या रहे थे, उसके फादर ऐसा क्यों बोल रहे थे, इस चीज को समझना है। हेलमुत के जो फादर थे वो बेसिकली नाजी पार्टी को बिलोंग करते थे, वो नाजी पार्टी को बिलोंग करते थे। सब समझाऊंगा कि नाजी पार्टी एटसेट्रा क्या है, सब समझ में आ जाएगा। नाजी पार्टी को बिलोंग करते थे। वर्ल्ड वॉर टू एंड हो चुका था, वर्ल्ड वॉर टू एंड हो चुका था और वर्ल्ड वॉर टू के एंड में Germany बुरी तरह यहां पर हार चुका था, Germany हार चुका था। और चूंकि Germany हार चुका था तो अब हेलमुत के फादर को यह लग रहा था कि जिस प्रकार से अभी तक जो ट्रीटमेंट नाजियों ने ज्यूज के साथ किया है, जो ट्रीटमेंट अभी तक नाजीज ने ज्यूज के साथ किया था, अब वही ट्रीटमेंट एलाइड पावर्स जो हैं, वही ट्रीटमेंट एलाइड पावर्स अब करने वाली हैं नाजीज के साथ।
ये कहानी मैं आपको एकदम आगे की बता रहा हूं। वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया, अभी जब हम चैप्टर पढ़ना शुरू करेंगे तो हमारी कहानी शुरू होगी वर्ल्ड वॉर वन से। Very important chapter, very important, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा। कहानी समझ में आ गई? हेलमुत सो रहा था रात में, एक छोटा बच्चा है, वो उठता है, वो देखता है कि अपने उसके माँ बाप जो हैं एक दूसरे से बात कर रहे हैं। उसका फादर जो है वो उसकी माँ से बोलता है कि भाई ये सही टाइम आ गया है कि मैं तुमको मार दूं और खुद और हेलमुत को भी मार दूं। ये बात सुन के हेलमुत घबरा जाता है। क्या वजह है उसके बाप ने ऐसी बातें क्यों बोली? रीजन ये है कि वर्ल्ड वॉर टू एंड हो चुका था, Germany हार चुका था। Germany बेसिकली नाजी पार्टी थी, हिटलर की पार्टी थी, हिटलर की पार्टी थी, हिटलर। तो हिटलर हार चुका था। तो अभी तक हिटलर जिस प्रकार से बिहेवियर करता था इन ज्यूज के साथ, अब चूंकि हिटलर मर चुका है, उसका propaganda minister Goebbels, they all committed suicide, सब मर चुके हैं। तो अब उसके फादर को यह लग रहा है कि जिस प्रकार से ज्यूज ने, जिस प्रकार से हिटलर ने ज्यूज के साथ यहां पर व्यवहार किया था, अब वैसे ही एलाइड पावर्स नाजीज के साथ करने वाले हैं। इस तरह से यहां पर इनको पनिशमेंट देने के लिए एक न्यूरेमबर्ग जगह है, एक जगह है जिसका नाम है न्यूरेमबर्ग। यहां पर एक इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल फॉर्म किया गया। यहां पर एक इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल फॉर्म किया गया और चूंकि ये न्यूरेमबर्ग में हो रहा था इसलिए इसको हम लोग न्यूरेमबर्ग ट्राइब न्यूरेमबर्ग ट्राइब्यूनल कहते, न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स कहते हैं। ठीक है, न्यूरेमबर्ग ट्रायल। और इस ट्रायल्स में यहां पर 11 नाजियों को, 11 नाजीज को पनिश किया गया था। क्लियर? क्लियर है? Germany हार गया था, इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल फॉर्म हुआ। अब मिलिट्री के अभी लिख लीजिए, इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल फॉर्म किया गया। ये इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल न्यूरेमबर्ग में था, इसलिए इसको हम लोग न्यूरेमबर्ग ट्राइब्यूनल या न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स भी यहां पर कहेंगे। अब ये सब कैसे हुआ, नाजियों को पनिशमेंट क्यों दी गई, हिटलर ऐसे कौन से यहां पर काम कर रहा था या ऐसे कौन से उसने स्टेप्स लिए थे जो उसको जो, जो उसके खिलाफ काफी हेट पैदा हो गया था। ये सबको समझने के लिए हमें चलना पड़ेगा काफी पीछे, और इसकी शुरुआत होती है वर्ल्ड वॉर वन से। Now please give the heading first, लिखिएगा यहां पर, काफी इंपॉर्टेंट है, 1914। अब 1914 में आप देखोगे तो Germany जो है, सुनिएगा कहानी को, Germany starting of the twenty century 1914 के आसपास Germany जो है वो बहुत ही पावरफुल नेशन था, बहुत ताकतवर नेशन था, ठीक है। और Germany उस वक्त खाली बैठा हुआ था, कोई समझ में आ नहीं रहा था। Germany एक्सपैंड करना चाहता था कि हम एक्सपेंशन करेंगे और दूसरे कंट्रियों को अपने कब्जा लेंगे अपने अंदर। इस एक्सपेंशन की शुरुआत में उन्होंने यहां पर शुरू की लड़ाई और इसी वजह से यहां पर हो जाती है वर्ल्ड वॉर वन।
जब Germany अपने एक्सपेंशन की तरफ बढ़ता है और कंट्री को कब्जाने की कोशिश करता है तो यहीं पर शुरू होती है, नोट कर लीजिएगा, world war one, very very important. World war one basically दो पावर्स के बीच में हुई। एक तरफ थे आपके एलाइड पावर्स, नोट करिएगा, एक तरफ थे आपके एलाइड पावर्स और दूसरी तरफ थे आपके सेंट्रल पावर्स। सेंट्रल पावर्स, सुनिएगा जरा कहानी को। अब सेंट्रल पावर्स में कौन कौन था? यहां पर सेंट्रल पावर्स में लिखिए Germany, Germany, इधर लिखिएगा सेंट्रल पावर्स में Germany एंड ऑस्ट्रिया, और द ऑस्ट्रियन जो एम्पायर था वो इस साइड था। इस साइड आप देखोगे एलाइड पावर्स में तो आपको यहां पर इंग्लैंड, फ्रांस, ये सारे कंट्रीज मिलेंगे। इंग्लैंड मिलेगा, फ्रांस मिलेगा, ठीक है, ये सारे कंट्रीज यहां पर आपको मिलेंगे। रशिया मिलेगा ऑफ कोर्स, यस बिल्कुल सही, रशिया मिलेगा। ये सारे कंट्रीज आपको यहां पर मिलेंगे इन। तो वर्ल्ड वॉर वन बेसिकली यहां पर लड़ी गई 1914 से लेकर 1918 के बीच। और इस वर्ल्ड वॉर में Germany ने यहां पर पहले हमला करना शुरू किया। और जब Germany हमला करता है तो स्टार्टिंग फेज में बड़ा ही पावरफुल था वो। उसने इनफैक्ट और आप देखोगे तो और कंट्रीज में पे कैप्चर कर लिया था, वो अब बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था। और तभी उसी वक्त लास्ट में फाइनली क्या होता है यहां पर यू विल सी कि थिंग्स चेंज्ड और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की एंट्री हो जाती है 1917 में। 1917 में यूएसए इस वर्ल्ड वॉर वन में यूएसए एंटर्स, यूएसए अपनी एंट्री दिखाता है, वाइल्ड कार्ड एंट्री होती है यूएसए की। और जब यूएसए की एंट्री हुई तो Germany यहां से वीक पड़ने लग गया और Germany की हालत यहां से खस्ता होना शुरू हो गई थी। क्लियर? क्लियर कि नहीं क्लियर? यहां पर बातें समझ में आ गई। तो 1914 से लेकर 1918 के बीच में यहां पर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा डिप्लीशन देखने को मिला। जब भी लड़ाई होगी तो ऑफकोर्स क्या होगा, depletion of resources, depletion of resources. और ये बहुत ज्यादा डिप्लीशन हुआ रिसोर्सेज का, कहां पर? यूरोप में बहुत ज्यादा डिप्लीशन देखने को मिला। यहां तक बात समझ में आ गई। 1914 Germany is a very powerful nation, बहुत ताकतवर है Germany. और Germany अब खाली बैठा हुआ है, उसने कहा चलो एक्सपैंड करते हैं। Germany दूसरे कंट्री को कब्जाने निकल गया। जब वो आगे कब्जाने बढ़ा तो भाई इसकी तरफ कौन रहा? Germany को अपने, Germany ने अपने साथ मिला लिया ऑस्ट्रियन एम्पायर को। जब ऑस्ट्रियन एम्पायर को अपनी तरफ मिलाया तो इधर से इंग्लैंड, रशिया, फ्रांस ये सब आ गए। लड़ाई चल रही है लेकिन Germany यहां पर अभी भी डोमिनेट कर रहा है। 1917 में जब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की एंट्री होती है इस वर्ल्ड वॉर के अंदर, तब Germany वीक पड़ने लगता है एंड फाइनली आप देखोगे Germany जो है आखिरी में जाके लड़ाई हारने लग जाता है। क्लियर है यहां पर? ठीक है। इंपैक्ट क्या हुआ इस वर्ल्ड वॉर वन का, इसको हम लोग यहां पर समझ लेते हैं। प्लीज लिखिए impact of world war one.
Impact of world war one. आज इस चैप्टर को पढ़ लो, जिंदगी भर याद रहेगा, जिस हिसाब से पढ़ा दूंगा, जिस हिसाब से पढ़ाऊंगा जिंदगी भर याद रहेगा। चलिए देखिए इंपैक्ट क्या हुआ वर्ल्ड वॉर वन का, डायग्राम बना लीजिए। Three important points, very very important, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बस इस चैप्टर के हिसाब से, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट। फर्स्ट, जब वर्ल्ड वॉर लड़ी गई, जब वर्ल्ड वॉर लड़ी गई, पहली चीज Germany में जो अभी तक मोनार्की थी, वो मोनार्की से बोला गया, राजा से बोला गया कि तुम अपनी थ्रोन को एब्डिकेट कर दो, यानी कि अपनी गद्दी को छोड़ दो। तो किंग ने अपनी थ्रोन को एब्डिकेट कर दिया। लिखिएगा, किंग एब्डिकेटेड दी थ्रोन, गद्दी को यहां पर किंग ने एब्डिकेट कर दिया, यानी कि मोनार्की जो है वो यहां पर अब खत्म हो गई। अब देखो जरा, अगर राजा राजाशाही जो चल रही थी अभी तक, अगर वो खत्म हो गई तो अब उसकी जगह यहां पर कौन लेगा, कौन बैठेगा गद्दी पे, कौन बैठेगा गद्दी पे, ये सवाल था। तो यहां पर बर्थ होता है number two, birth of Weimar Republic, birth of Weimar Republic, birth of Weimar Republic, note कर लीजिएगा। वेमार रिपब्लिक में यहां पर क्या हुआ, वेमार रिपब्लिक मतलब एक तरह से इसको हम लोग Germany के नाम से जानते हैं। भाई कभी-कभी एक सवाल आएगा, बनता है कि भाई कैसे वेमार रिपब्लिक बना, वेमार रिपब्लिक का मतलब Germany हो गया। यहां पर बर्थ ऑफ जब होता है वेमार रिपब्लिक का, तो यहां पर एक नेशनल असेंबली बनती है, यहां पर एक नेशनल असेंबली फॉर्म होती है। ये जो नेशनल असेंबली है ये डिमांड करती है दो इंपॉर्टेंट चीजों की, ठीक है। पहला लिखिएगा कि हमको डेमोक्रेटिक सिस्टम चाहिए, we want a democratic system, और दूसरा हमको फेडरल सिस्टम चाहिए। अब जिनको नहीं पता डेमोक्रेटिक का मतलब क्या है, आई होप सबको पता ही होगा। डेमोक्रेटिक का मतलब है जहां पर जो लोग हैं वो अपने प्रतिनिधि को चुन रहे हैं, डेमोक्रेटिक, ठीक है। और फेडरल मतलब जहां पर आपकी टू लेवल पे गवर्नमेंट चलती हो, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट, जैसे आप देखते हो इंडिया के अंदर। तो जब यहां पर मोनार्की ने अपनी गद्दी छोड़ दी, मोनार्की एब्डिकेट कर दिया, तो उसके बाद बर्थ ऑफ वेमार रिपब्लिक होता है, यानी यहां पर नेशनल असेंबली आती है। नेशनल असेंबली दो चीजों की डिमांड करती है कि हमारा जो वेमार है, हमारा जो यहां पर Germany है, उसको डेमोक्रेटिक होगा, और दूसरा, दूसरा यहां पर वो फेडरल होगा। क्लियर? ठीक है। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बाद, इसके बाद जब यहां पर डेमोक्रेसी और फेडरल स्ट्रक्चर की डिमांड हो गई, तो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहां पर अब लोग जो है वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बात करने लगे। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज क्या मतलब होता है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। आई होप ये चीज आप लोग समझते होंगे। What is the meaning of universal adult franchise? Clear? ये था इंपैक्ट वर्ल्ड वॉर वन का। अब जब वर्ल्ड वॉर वन खत्म होती है, जब Germany हार गया, वर्ल्ड वॉर वन एंड हुई, तो बहुत इंपॉर्टेंट नोट करिएगा, 28 जून 1919, ट्वेंटी 28 जून 1919, 28 जून 1919 को एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी साइन होती है वर्साइल में, ठीक है, नोट करिएगा। वर्ल्ड वॉर एंड हुई, वर्ल्ड वॉर वन एंड, और एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी साइन होती है कहां पर? वर्साइल में। और ये ट्रीटी साइन होती है दो पार्टीज के बीच में, एक तरफ था Germany, क्योंकि Germany ने बहुत इसको हरा दिया गया था, और एक तरफ थे एलाइड पावर्स, एक तरफ थे एलाइड पावर्स। इस ट्रीटी को जो एलाइड पावर्स और Germany के बीच में होती है, इसको हम लोग बोलते हैं treaty of Versailles, treaty of या वर्सलीज या ट्रीटी ऑफ वर्साइल, नोट करिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। समझ में आ गया सीधी कहानी? वर्ल्ड वॉर वन हुई, Germany ने अटैक किया, Germany बहुत डोमिनेट कर रहा था, यूएसए की एंट्री हुई, Germany वहां कमजोर पड़ने लग गया। वर्ल्ड वॉर एंड हुई, दोनों देशों के, Germany, क्योंकि उसको Germany को हरा दिया गया, तो एलाइड पावर्स ने Germany के साथ यहां पर एक ट्रीटी साइन करी। ये बेसिकली ट्रीटी ऑफ वर्साइल था, जो एक तरह से क्या था, ये एक तरह से आपका पीस ट्रीटी था। This was a peace treaty, ठीक है, ये इन दो फैक्शंस के बीच में पीस ट्रीटी थी। Clear? Clear? Very important, 28 जून 1919 नोट कर दिया है। अब ये जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल आप देख रहे हैं, this treaty was really humiliating, ये बहुत ज्यादा ह्यूमिलेटिंग थी। किसके लिए? Germany के लिए। Germany को इससे बहुत घुटन होने लगी। इस प्रकार के कितने खतरनाक प्रोविजंस यहां पर एलाइड पावर्स ने रखे Germany के ऊपर, इतने खतरनाक प्रोविजन कि वो उनके लिए बड़ा ह्यूमिलेटिंग था, बहुत ज्यादा पेनफुल था, और Germany काफी ज्यादा ह्यूमिलेट, काफी Germany को इस ट्रीटी के तहत एक्सप्लॉइट किया गया, काफी एक्सप्लॉइटेटिंग नेचर की थी ये Germany के लिए, और Germany के लोग इस चीज से काफी नाखुश हो रहे थे। ठीक है ना, क्लियर है? अब इसी बात पे अगला सवाल आप लोगों के सामने, आप लोग खुद पूछोगे मेरे हिसाब से, बताइए अगला सवाल क्या दिमाग में आ रहा है आप लोगों के? भाई मैंने कहा कि भाई 28 जून 1919 को यहां पर एंड हुई वॉर, ठीक है, फिर उसके बाद ट्रीटी ऑफ वर्साइल साइन करी गई, करी गई एलाइड पावर्स और Germany के बीच में। फिर मैंने कहा कि ट्रीटी ऑफ वर्साइल बड़ी ही यहां पर खतरनाक थी, बहुत ह्यूमिलेटिंग थी वहां के लोगों के लिए और बहुत ही एक्सप्लॉइटेटिंग थी। तो अगला सवाल क्या बनेगा आप लोगों के दिमाग में कि सर ट्रीटी ऑफ वर्साइल थी क्या, क्या प्रोविजंस थे जो Germany के लिए बड़े ही यहां पर ह्यूमिलेटिंग थे? नीलम पांडे, वाई, ऐसे क्या कंडीशन थे इस ट्रीटी में? चलिए लिख लीजिए चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, बस फोर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। लिखिएगा ट्रीटी ऑफ वर्साइल, हेडिंग डाल दीजिए ट्रीटी ऑफ वर्साइल।
Treaty of Versailles. Four important points, four important points. चलिए बना लीजिए, बना लीजिए, आइए। नंबर वन, नंबर वन, Germany की जो भी टेरिटरी, ओवरसीज टेरिटरी थी और उसकी वो 13% टेरिटरीज जो बाहर दूसरे कंट्रीज में थी उसको ले लिया गया Germany से, ठीक है। उसके अलावा Germany के जो भी रिसोर्सेस थे, 75% of the iron resource of Germany and 26% of the coal resource of Germany, ये दोनों रिसोर्सेस को, ये दोनों संसाधनों को 75% आयरन और 26% कोल, इन दोनों रिसोर्सेस को Germany से ले लिया गया। ये ट्रीटी थी। अब सोचो उस मतलब देश के लिए आयरन और स्टील कितना इंपॉर्टेंट होता है, और अगर उस देश से उसके आप रिसोर्सेज ले ले रहे हो तो वो Germany क्या करेगा? कुछ नहीं कर पाएगा। बात समझ में आ रहा है? तो पहला पॉइंट कि भाई जो भी यहां पर टेरिटरीज थी Germany की, टेरिटरीज, ओवरसीज टेरिटरीज, और दूसरा 13% जो, अ, जर्मन कॉलोनीज थी अलग कंट्रीज में, जर्मन कॉलोनीज का मतलब Germany दूसरे कंट्रीज में उनकी वहां पर वो कंट्रोल किए हुए थे, उसमें 1/10 ऑफ द जर्मन पॉपुलेशन रहती थी, वो Germany से ले लिया गया। Territories plus resources, resources taken away. Note करिएगा, देखो कैसे यहां पर आपको समझ में आएगा कितनी ह्यूमिलेटिंग ये ट्रीटी बन रही है। रिसोर्सेज की बात मैं कर रहा था तो 75% ऑफ द ऑफ आयरन रिसोर्स और 26% ऑफ कोल ये ले लिए गए। क्लियर है? ठीक है। दूसरा, अब Germany को और बर्बाद करने के लिए कहा गया कि Germany से कहा गया कि आप अपनी आर्मी कम कर दीजिए, तो Germany को डीमिलिटराइज कर दिया गया। अब सोचो किसी कंट्री की अगर मिलिट्री नहीं है, डीमिलिटराइज Germany, अगर किसी कंट्री की मिलिट्री नहीं है तो वो कंट्री क्या करेगा? बिना मिलिट्री के तो कुछ भी नहीं कर सकता। और Germany की मिलिट्री कम कर दी गई थी, Germany की मिलिट्री डीमिलिटराइज कर दी गई थी। इससे क्या हुआ? इससे Germany की पावर और ज्यादा यहां कम हो गई थी। इसके बाद Germany का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है जिसको बोलते हैं, नोट करिएगा, राइनलैंड। और राइनलैंड जो है दैट इज बेसिकली, राइनलैंड एक तरह से पेट्रोल है। जैसे कि कार जो होती है ना, कार, अब कार को चलाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? उसका पेट्रोल या उसका डीजल या फ्यूल। वैसे ही Germany को चलाने के लिए Germany का जो फ्यूल था वो राइनलैंड में था, क्योंकि राइनलैंड बहुत ही रिच था रिसोर्सेज में। Rhineland rich in resources, rich in resources, और इस एरिया को, इस एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया गया था।
ऑक्यूपाइड, इस एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया। Germany की घुटन और बढ़ गई कि भैया हमारा जो फ्यूल था जिससे हम चल रहे थे वो हमारा ले लिया गया, हमारी मिलिट्री को डीमिलिटराइज, हमारी मिलिट्री खत्म कर दी गई, हमारी टेरिटरी, हमारे रिसोर्सेज छीन लिए गए, समझ रहे हो। And then finally very important fourth point, Germany से कहा गया कि जितना भी आपने यहां पर वर्ल्ड वॉर वन में नुकसान किया है ना, जितना भी आपने तबाही मचाई है ना, उसके लिए आप पैसा दीजिए, खोखा दीजिए, रोकड़ा पहुंचाइए हमारे घर पे। यानी कि Germany को फोर्स किया गया कि आपको कंपनसेशन पे करना पड़ेगा फॉर द डैमेजेस जो आपने किए हैं। यानी कि वर्ल्ड वॉर वन का जिम्मेदार Germany को ठहराया गया और कहा गया कि आप कंपनसेशन पे करिए। ये थी ट्रीटी ऑफ वर्साइल की प्रोविजंस। अब सोचो Germany एज अ कंट्री, अगर आप Germany में रह रहे होते और आपकी कंट्री पे ये प्रोविजंस थोप दिए जाएं तो Germany की जो उलझन है, Germany की जो सफोकेशन है वो बढ़ती चली जाएगी और वो परेशान होना शुरू हो जाएगा। है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? है कि नहीं? हाँ। अब सोचो क्या ये जो ट्रीटी थी, इस ट्रीटी को साइन किया गया, ठीक है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कोई भी ट्रीटी साइन होती है तो वहां की सरकार साइन करती है। अब याद रखना मोनार्की तो फॉल डाउन हो चुकी है, अब वहां पर मोनार्की नहीं है। वर्ल्ड वॉर वन के बाद किंग ने अपनी थ्रोन को एब्डिकेट कर दिया, वहां पर अब वीएमआर रिपब्लिक है, यानी कि वहां पर पार्लियामेंट है। अब ये पार्लियामेंट वहां पर है, पार्लियामेंट में क्या होता है, कोई भी पार्लियामेंट होता है तो पार्लियामेंट के अंदर आपको दो प्रकार के लोग मिलते हैं पार्लियामेंट में। भाई या तो वो आपके होंगे रूलिंग पार्टी से, रूलिंग पार्टी से, या वो होंगे आपके ऑपोजिशन पार्टी से। तो यहां पर क्या हुआ कि रूलिंग पार्टी ने इस ट्रीटी को साइन किया था, ऑब्वियस सी बात है, है कि नहीं भाई, यही साइन करेंगे ना। हाँ, तो जब इनको साइन किया तो जो ऑपोजिशन पार्टी थी वो ये क्रिटिसाइज कर रही थी कि भैया इन लोगों को साइन नहीं करनी चाहिए थी ट्रीटी ऑफ वर्साइल। क्यों? क्योंकि हमारे लोगों के अंदर, Germany की मिलिट्री के अंदर अभी भी पावर थी कि वो वर्ल्ड वॉर वन में फाइट कर सकते थे। तो दे बेसिकली क्रिटिसाइज्ड, क्या क्रिटिसाइज किया, क्या क्रिटिसाइज किया? German military, German military should not have या could have, could have fought World War One further. वो और आगे भी वर्ल्ड वॉर वन लड़ सकती थी, जबरदस्ती सरेंडर कर दिया। इनका आरोप था, ऑपोजिशन ने क्रिटिसाइज किया कि आपने सरेंडर कर दिया। उनका सवाल यह था आपने सरेंडर क्यों किया भाई, आपने सरेंडर क्यों किया?
ये बड़ा सवाल था, ये क्रिटिसिज्म था कि सरेंडर नहीं करना चाहिए था। और ये लोग जिन्होंने इस ट्रीटी को साइन किया था, ये लोग, ये रूलिंग पार्टी वाले लोग जिन्होंने इस ट्रीटी को साइन किया था, ये ट्रीटी नवंबर 1918 में साइन हुई थी, तो इसको यहां पर क्या कहते हैं, इसको हम लोग, इसको नवंबर में साइन हुई थी, इसलिए इसको हम लोग यहां जिन्होंने इसको साइन किया उनको नवंबर क्रिमिनल्स कहा गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उनको नवंबर क्रिमिनल्स कहा गया। नोट कर लीजिए। यहां तक बातें क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? पॉइंट इज क्लियर और नॉट क्लियर? मतलब सीधी बात है ना, ऑपोजिशन पार्टी का ये गेम का कहना था कि Germany के पास अभी भी पावर थी, Germany स्टिल हैड पावर कि वो लड़ाई लड़ सकते थे, है ना। They could have continued the war, Germany military could have fought the war further, could have continued the war. तो आपने क्यों साइन सरेंडर कर दिया, क्यों आपने इस ट्रीटी को साइन किया? तो जिन लोगों ने इस ट्रीटी को साइन किया था उनको नवंबर क्रिमिनल्स के नाम से यहां पर जाने लगे। क्लियर? नोट्स, नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, ऐप पे जाइएगा, ऐप पे आपको नोट्स मिल जाएगा बुनियाद बैच के अंदर। क्लियर है यहां तक की कहानी? तो ये थी ट्रीटी ऑफ वर्साइल, यानी कि Germany के ऊपर थोपी गई वो ट्रीटी जो Germany के लोगों के लिए बहुत ज्यादा ह्यूमिलेटिंग थी, Germany के लोगों के लिए बहुत ज्यादा सफोकेटिंग थी। प्रॉब्लम Germany की यहीं तक नहीं रही, इसके बाद Germany की प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ गई और वो यूं हो गया कि 1923 में आप देखोगे हाइपर इन्फ्लेशन आ गया। हाइपर इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन क्या होता है? जब चीजों के दाम, कमोडिटीज के दाम बढ़ जाते हैं तो उसको इन्फ्लेशन बोलते हैं। लेकिन जब हाइपर इन्फ्लेशन मतलब, मतलब बिना, मतलब लाइक 2 गुना, 4 गुना, 10 गुना, 100 गुना प्राइस हो जाए अचानक से, तो वो होता है हाइपर इन्फ्लेशन की सिचुएशन, ठीक है ना। तो 1923 में यू विल सी कि Germany में हाइपर इन्फ्लेशन देखने को मिला। अब हाइपर इन्फ्लेशन क्यों हुआ ये समझना है, कॉजेस क्या है, कैसे ऐसी महंगाई बढ़ गई यहां पर, ये हमको देखना है। तो हाइपर इन्फ्लेशन मतलब एक सिनारियो जहां पर जो कमोडिटीज होती हैं, जो कमोडिटीज हैं उनके जो प्राइसेस हैं वो क्या होते हैं, प्राइसेस इंक्रीज हो जाते हैं, प्राइसेस इंक्रीज कर जाते हैं, ठीक है। तो यहां पर समझना यह है कि क्यों हाइपर इन्फ्लेशन देखने को मिला आपको Germany के अंदर। चलिए यहां तक आप लोग मेरे साथ हैं। फोर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको यहां पर समझना है, क्यों Germany में यहां पर आपको यह हाइपर इन्फ्लेशन देखने को मिलता है। बैकड्रॉप में ध्यान रखना, Germany बहुत पावरफुल नेशन था, लेकिन वर्ल्ड वॉर वन में उसकी हालत खस्ता हो गई थी। ट्रीटी ऑफ वर्साइल ने उसको और दबोच लिया था और अब 1923 का हाइपर इन्फ्लेशन ने Germany की रीढ़ तोड़ दी थी। नंबर वन, क्या रीजन था हाइपर इन्फ्लेशन का? फर्स्ट क्या रीजन था?
यस एनीवन, क्या रीजन था? पहला, Germany ने जो लड़ाई लड़ी थी, फर्स्ट Germany ने जो लड़ाई लड़ी थी वर्ल्ड वॉर वन, उसके लिए उसने वॉर लोन लिए थे और अब इस वॉर लोन को लौटाने, लौटाना पड़ा, लौटाना था, और वो भी अब ये रीपेमेंट जो हो रहा था वो गोल्ड में हो रहा था, रीपेमेंट इन गोल्ड। अब सोचो जरा, यानी कि जो गोल्ड रिजर्व्स हैं कंट्री के वो बह रहे हैं, वो कंट्री से जा रहे हैं। ऐसे सिचुएशन में कंट्री की इकोनॉमी जो है वो बहुत ज्यादा कम होती जा रही है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया था Germany का जो कि फ्रांस ने ऑक्यूपाई कर लिया। फ्रांस ऑक्यूपाइड रूर, जगह का नाम क्या है? रूर। और ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है जहां पर आपको नेचुरल रिसोर्सेज मिलते हैं Germany के अंदर। तो फ्रांस ने जो है वो रूर को ऑक्यूपाई कर लिया। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल एरिया है रूर, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल एरिया था। कोल आपको यहां पर ऐसा मतलब सब बहुत चीजें मिलेंगी, तो इसको यहां पर रूर को ऑक्यूपाई कर लिया। थर्ड, अब अपनी प्रॉब्लम से उभरने के लिए, चूंकि हाइपर इन्फ्लेशन हो गया था, चीजें बहुत महंगी हो गई थी, लोग सामान नहीं खरीद पा रहे थे, तो सरकार ने करेंसी की ओवर प्रिंटिंग करना शुरू कर दी। भाई क्या होता है कि हमेशा डिमांड सप्लाई चलती है, इकोनॉमिक्स जो है, लेकिन यहां पर क्या हुआ, आसमान जो दाम, जो कमोडिटीज थी उनके प्राइसेस आसमान चूम रहे थे और लोग जो है वो सामान नहीं खरीद पा रहे थे, इसलिए सरकार ने उन चीजों को क्या को एक तरह से कंट्रोल करने के लिए उन्होंने स्टेप लिया, क्या? ओवर प्रिंटिंग ऑफ करेंसी। अरे भैया जब भी आप ओवर प्रिंटिंग कर दोगे करेंसी की तो महंगाई तो बढ़ी जाएगी। ओवर प्रिंटिंग से क्या हुआ, अब गरीब के हाथ में भी, भिखारी के भी जेब में भी पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख पचास पचास लाख रुपए थे, क्योंकि ओवर प्रिंटिंग हो गई करेंसी की। नोट को कोई पूछ ही नहीं रहा है, करेंसी की वैल्यू नहीं रह गई, भिखारी भिखारी के हाथ में है तो क्या मतलब रह गया। ओवर प्रिंटिंग ऑफ करेंसी ये यहां पर किया गया, नोट करिए। और जब आप ओवर प्रिंटिंग करोगे करेंसी का तो point number four, value of mark, value of mark, यहां मार्क क्या है, मार्क इज द करेंसी, जो जहां करेंसी थी उसका, उसको बोलते हैं मार्क। जैसे इंडिया का रुपया है, है ना, जैसे इंडिया का रुपया बोलते हैं, है ना, वैसे ही यहां पर जैसे आप यूएस का डॉलर्स बोलते हैं, वैसे यहां पर करेंसी यहां पर क्या है, मार्क। तो जो वैल्यू थी मार्क की वो बहुत ज्यादा गिर गई थी। बात समझ में आ गया, क्लियर? ये, ये, ये पॉइंट क्लियर हो गया कि वैल्यू ऑफ मार्क जो है वो बहुत ज्यादा गिर गया। अब कितना गिर गया, अपने ncert में देखोगे तो अप्रैल में देखोगे एक डॉलर जो है वो 24,000 मार्क्स था। बता देता हूं, थोड़ा कॉमिक फिगर है लेकिन देख के बेहोश मत हो जाना। एक डॉलर की जो कीमत थी वो 24,000 मार्क्स हो गई थी इन अप्रैल।
ये दाम थे, ये दाम थे, ये कन्वर्जन था। एक डॉलर मतलब चौबीस हजार, चौबीस हजार यहां पर मार्क। इतना ही नहीं, जुलाई में जब हम बात करेंगे तो एक डॉलर की वैल्यू जुलाई में तीन लाख तिरपन हजार मार्क हो गई थी। कब? इन जुलाई। नोट कर लीजिए चाहे तो, अचंभित मत होइएगा, ये तो कुछ भी नहीं है। इसके बाद आप देखोगे कि एक डॉलर की कीमत, एक डॉलर की कीमत forty six lakh twenty one thousand हो गई थी। Forty six lakh twenty one thousand mark ये वैल्यू हो गई थी। कब? इन अगस्त, इन अगस्त। और फिर उसके बाद लास्ट में दिसंबर आते आते आप देखोगे इन दिसंबर, इन दिसंबर एक डॉलर की जो वैल्यू थी वो लगभग लगभग यहां पर nine crore eighty eight lakh sixty thousand हो गई थी। Nine crore eighty eight lakh sixty thousand, ये एक मार्क एक डॉलर की कन्वर्जन बता रहा हूं आपको। ये मैंने फिगर आपको सिर्फ इसलिए बताया ताकि आपको ये समझ में आए कि कितनी बुरी तरह से इकोनॉमी जो है वो Germany की गिर रही थी। बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हाइपर इन्फ्लेशन प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम यही थी कि ट्रीटी ऑफ वर्साइल अपने आप में बहुत बड़ी दिक्कत थी और ऊपर से ये हाइपर इन्फ्लेशन हो गया। ठीक है, तो आप देखोगे ये जो पीरियड है 1924 से लेकर 1928 तक का, ये बहुत ही अनस्टेबल पीरियड है। मतलब फिर भी आप देखोगे, चलो ठीक है, मैं कह सकता हूं कि हाँ इस पीरियड में फिर भी बहुत स्टेबिलिटी थी Germany के अंदर, लेकिन वो भी खत्म हो गई 1924 से लेकर 1928 के बीच में। स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ये फिर भी Germany में थी, थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी थी, ठीक है। लेकिन, लेकिन 1929 में क्या हुआ? 1929 में great economic depression, great economic depression आ गया। अब ये क्या सिनारियो होता है? ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन कहां पर आया? ये आ गया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में आ गया। और यहां पर जो यूएसए का वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज था, जो यहां का शेयर मार्केट है, Wall Street exchange, Wall Street exchange यहां पर क्रैश कर गया। अब इससे दिस इंपैक्टेड Germany. अब आप सोचोगे सर ये कैसे, ये ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आ रहा है अमेरिका में, लेकिन इसका इंपैक्ट हमें Germany पे भी देखने को मिल रहा है, ऐसा क्यों? देखो पहले मैं समझाता हूं ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन क्या है, एक बहुत ही आसान सी भाषा में कि ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन क्या होता है। देखो यार, ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन का मतलब यहां पर यह है कि जब भी किसी भी इकोनॉमी में प्राइसेस गिरते चले जा रहे हों, है ना, और वो रिकवर ना कर पाए इकोनॉमी। अब कैसे हो रहा है इकोनॉमिक, ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन? जैसे मान लीजिए यहां पर हम कहते हैं कि कोई एक फैक्ट्री है, कोई इंडस्ट्री है जो टेन थाउजेंड पार्ले जी बिस्किट बनाती है, टेन थाउजेंड वो पार्ले जी बिस्किट बनाती है और दस हजार पार्ले जी बिस्किट बनाने के लिए उसको वन थाउजेंड एम्प्लॉइज की जरूरत है। समझिएगा जरा क्या हो रहा है, वन थाउजेंड एम्प्लॉइज की जरूरत है फॉर एग्जाम्पल। अब अगर डिमांड कम हो जाए, यानी कि दस हजार डिमांड होगी पार्ले जी बिस्किट की, इसलिए दस हजार बनाना है, लेकिन मान लीजिए किसी एक टाइम पे क्या हुआ कि लोग जो है पार्ले जी खा ही नहीं रहे और अब लोग इतना कम खा रहे हैं कि अब इंडस्ट्री ने कहा कि हम पांच हजार पैकेट बनाएंगे पार्ले जी के। अब अगर पांच हजार पैकेट बनाए पार्ले जी के तो आधे हो गए, तो इसका मतलब क्या है, लोग भी आधे हो जाएंगे। तो अब पांच एक हजार एम्प्लॉइज की जगह अब आपको सिर्फ पांच सौ एम्प्लॉइज चाहिए। तो बाकी आप देखो रिमेनिंग पांच सौ एम्प्लॉइज जो थे अभी तक वो क्या हो गए, वो अनएम्प्लॉयड हो गए, यानी अब उनके पास सैलरी कमा, सैलरी आने का जरिया नहीं बचा। तो जब वो लोग हैं पांच सौ यहां से क्या हो गए, अनएम्प्लॉयड हो गए, पांच सौ क्या हो गए, अनएम्प्लॉयड हो गए। अब जब ये अनएम्प्लॉयड हो गए तो इसका मतलब ये लो लोग जो हैं अब ये डिमांड नहीं करेंगे, इनकी डिमांड क्या हो जाएगी, ये डिमांड करना बंद कर देंगे, ठीक है ना, ये डिमांड करना बंद कर देंगे। और जब ये डिमांड करना बंद करेंगे तो जो इंडस्ट्री है पार्ले जी की वो और नहीं बनाएगी, ठीक है ना, वो और नहीं बनाएगी। इसका मतलब वो अपने प्रोडक्शन को और कट करके 2.5 के कर देगी, इसका मतलब वो अपने एम्प्लॉइज को और हटा के 250 कर देगी। इस तरह से सिचुएशन ऐसी बन जाती है जहां पर इसको हम बोलते हैं ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आ गया। अब Germany में अभी तक जो, जो यहां पर इंडस्ट्रीज चल रही थी Germany के अंदर, वो अमेरिका के लोन्स की वजह से चल रही थी। अमेरिका ने उनको लोन दे रखा था। अब जब अमेरिका में ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आया और उनका वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश कर गया, तो लोगों ने अपने पैसे उस शेयर मार्केट से निकालना शुरू कर दिया। लोगों को लगा यार ऐसा ना हमारा पैसा डूब जाए, क्योंकि बहुत सारा पैसा Germany के मार्केट में लगा था। और जब लोगों ने अपना पैसा वापस खींचा तो Germany से पैसा वापस मांगा गया। अब Germany कहां से पैसा लाता, क्योंकि वैसे ही उसके पास कुछ नहीं था, वैसे ही वो लड़ाई से एकदम मार मार खाया हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर, तो Germany के पास पैसा नहीं था, क्या करे। और इसी वजह से Germany के ऊपर बहुत बहुत नेगेटिव इंपैक्ट या बहुत ही और दुर्दशा उसकी हो गई जब उससे लोन्स भी वापस अमेरिका ने लेना स्टार्ट कर दिए। ठीक है, हेडिंग डाल दीजिए यहां पर, वेरी इंपॉर्टेंट कि इसका आउटकम यहां पर क्या होता है। Number one, please give the heading outcome. Outcome, जब वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश हुआ तो इसका क्या-क्या आउटकम देखने को मिलता है। First of all, national income half हो गई। नेशनल इनकम जो थी कंट्री की क्या हो गई, हाफ्ड। नेशनल इनकम क्या हो गई, हाफ हो गई। इसके अलावा फैक्ट्रीज शट डाउन हो गई। इसके अलावा फैक्ट्रीज इसके अलावा लिखिएगा फैक्ट्रीज शट डाउन हो गई। अब फैक्ट्री शट डाउन होंगी तो क्या होगा? इसका मतलब सर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने लग गया, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने लग गया। अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो क्या होगा? लोगों के पास पैसा नहीं होगा तो लोग क्या करेंगे? लूट। शहरों में लूट की वारदात बढ़ गई थी। जब लूट बढ़ जाएगी तो क्या होगा? शहर के अंदर, पब्लिक के अंदर फियर आ जाएगा, डर पैदा हो जाएगा। This was the outcome of the great economic depression जो यहां पर वर्ल्ड पे पड़ा था। ठीक है, नेशनल इकोनॉमी हाफ हो गई, फैक्ट्रीज शट डाउन होने लगी। जब फैक्ट्रीज बंद होंगी तो लोग अनएम्प्लॉयड हो गए, लोग अनएम्प्लॉयड हुए तो उनके पास पैसे कमाने का जरिया नहीं बचा। जब पैसे कमाने का जरिया नहीं था तो उन्होंने लूट शुरू कर, लूटपाट करना शुरू कर दिया। जब लूटा तो लोगों के अंदर दहशत फैल गई और सिचुएशन अब यहां पर बहुत ज्यादा खराब हो गई थी Germany के अंदर। Germany के अंदर चीजें जो है अब संभल नहीं रही थी। इसका मतलब मैं एक बात जो क्रक्स में यहां पर करने जा रहा हूं वो ये कि Germany के हालात क्या थे। देखो, एक बात जो फाइनली अभी तक समझ में आई पढ़ते पढ़ते वो ये कि सर दो चीजें थी। एक तो ये कि Germany पे जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल थोपी गई थी उसके प्रोविजंस बहुत ज्यादा ह्यूमिलेटिंग थे Germany के लिए। Germany को इससे बहुत घुटन होना स्टार्ट हो गई थी और प्लस बची कुची कसर जो है वो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन ने पूरी कर दी थी। ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन ने पूरी कर दी थी। I am sorry, yes, great economic depression ने बची कुची कसर को पीपल पूरा कर दिया था। और एक बात ये समझ में आ गई कि पीपल जो लोग थे उन्होंने वो वीएमआर रिपब्लिक जो था, यानी कि जो पार्लियामेंट फॉर्म हुआ था मोनार्की खत्म होने के बाद, उस पे उससे लोगों का विश्वास उड़ गया, खत्म हो गया। People lost, people lost hope in Weimar Republic. और वीएमआर क्या था? Germany. तो Germany की जो पार्लियामेंट थी लोगों ने उससे अपना होप खो दिया। We lost, people lost hope in Weimar Republic. जब भी इस तरह की सिचुएशन किसी भी कंट्री के अंदर आती है, जब भी एक पॉलिटिकल सेटअप डिस्टर्ब होता है, जब भी एक इंस्टेबिलिटी आती है, हमेशा हमने देखने को मिला, मैं आपको क्लास सिक्स से पढ़ाते आ रहा हूं, तो हमने कितनी जगह देखा, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमने देखा जब इंडिया में राजपूत का फॉल हुआ था एंशिएंट पीरियड में, तो उसके बाद जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इंडिया में देखने को मिली तो ही इस्लामिक इन्वेजन हुआ। सिमिलरली जब हमने देखा मुगल्स डिक्लाइन कर रहे थे, तो जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इंडिया में दिखी तो इंग्लिश का, ब्रिटेन का इन्वेजन हुआ। सिमिलरली यहां पर भी जब वेमार रिपब्लिक का यहां पर फॉल डाउन हुआ, जब लोगों के अंदर ये होप खत्म हो गया कि वेमार रिपब्लिक हमारे लिए कुछ कर सकता है, तो ऐसे सिनारियो में यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट आदमी का यहां पर जन्म होता है, या फिर बहुत इंपॉर्टेंट आदमी की जीवन इस, इस कहानी में एंट्री होती है, और उस कैरेक्टर का नाम है, प्लीज राइट, Adolf Hitler. लिख लीजिए Adolf Hitler.
क्लियर? अमेरिका में इकोनॉमिक अमेरिका में इकोनॉमिक डिप्रेशन का इंपैक्ट Germany पे कैसे पड़ा ये बता दीजिए। देखो यार सिंपल सी बात है ना कि अमेरिका ने Germany को लोन दे रखा था, है ना। Germany याद करो, Germany बर्बाद हो गया था वर्ल्ड वॉर वन के बाद, पैसा है नहीं, एकदम भिखारी बन चुका था। तो अमेरिका ने कहा चलो ठीक है हम तुमको हेल्प कर देंगे तुम्हारे इस पीरियड से तुमको इस जगह से निकालने में। तो अमेरिका ने लोन दिए Germany को, लेकिन जब अमेरिका में ही डिमांड कम हो गई और वहां पर उनका स्टॉक मार्केट क्रैश कर गया, वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश कर गया, तो लोगों ने अपने पैसे स्टॉक मार्केट से निकाल लिए। तो अमेरिका ने Germany से अपने लोन वापस मांगे, पैसा वापस करो भैया, Germany का मालिक है ही नहीं, क्या नहीं करना पड़ेगा। तो जब Germany ने पैसे वापस किए तो Germany कहां से करता, कुछ नहीं कर पाया, फैक्ट्री शटडाउन हो गई, अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट हुआ, लोगों के पास जरिया नहीं था पैसे कमाने का, लूट की वारदात शहर में ज्यादा वायरल हो गई, बहुत होने लगी और लोगों के अंदर डर का माहौल था। क्लियर है यहां तक बात? People lost hope in Germany. यहां से शुरू होती है कहानी Adolf Hitler की और Nazism की। Please give the heading rise of Hitler, rise of Hitler. Clear? Clear? Clear है कि नहीं क्लियर है? ठीक है। अब 1889 में हिटलर का जन्म हुआ था और हिटलर की पैदाइश हुई थी, he was born in Austria. और आप देखोगे कि 25 साल की उम्र में वो काफी मेडल जीत लेता है और वर्ल्ड वॉर वन में वो पार्टिसिपेट करता है। ठीक है, ठीक है, तो प्लीज नोट करिएगा 1889 birth of Hitler, birth of Hitler कहां पर? ऑस्ट्रिया। और at the age of 25, at the age of 25 साल की उम्र में आप देखोगे क्या होता है, he joins, he joins army. अब सोचो 25 साल, 1889 में बर्थ हुआ और 1914 में 25 साल कितना हुआ, 1914। 1914 में वो वर्ल्ड वॉर वन में पार्टिसिपेट करता है। ये देख लीजिए आप, 25 साल में हमको पता नहीं होता हमें क्या करना है, यहाँ पर वो आदमी जिंदगी और मौत का गेम खेल रहा था, ठीक है। वो अपने आप को आर्मी में एनरोल करा लेता है और बहुत सारे मेडल्स भी यहाँ पर वो जीतता है। लिखिएगा वन मेडल्स, ये लिख लीजिएगा, क्यों? क्योंकि इससे आपको ना बैकड्रॉप याद रहेगा। जब भी आप बैकड्रॉप याद रखोगे कहानी का तो आपको कहानी इजीली याद रख पाओगे। तो बहुत सारे उसने मेडल यहाँ पर जीते, ठीक है। अब हुआ क्या, हिटलर ने कहा कि Germany हार चुका है वर्ल्ड वॉर में, Germany की हालत बहुत खराब है, ट्रीटी ऑफ वर्साइल के प्रोविजंस बहुत हॉरिफिक है, बहुत ही फ्यूरियस है लोगों के लिए। Germany यहां पर, हिटलर यहां पर सामने आया और हिटलर ने एक पार्टी को ज्वाइन किया जिसको बोलते हैं जर्मन वर्कर्स पार्टी। यही पार्टी का बाद में वो हेड बन जाता है जिसका नाम वो रखता है national socialist German workers party, जिसको हम आगे जाके फेमसली नाजी पार्टी के नाम से जानते हैं। तो किस प्रकार से इस नाजी पार्टी का जर्मन पॉलिटिक्स में बर्थ होता है, कैसे वो ग्रो करता है, वो यहां पर अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? ठीक है, चलिए <clears throat> लिख लीजिए, ये सब चीजें नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है कहानी को जोड़ने के लिए। बहुत सारे मेडल जीते, तो Germany lost, Germany had lost, ये बात क्लियर थी। Germany had lost, treaty of Versailles, treaty of Versailles बहुत ज्यादा हॉरिफिक थी, बहुत ज्यादा हॉरिफिक थी, बहुत ज्यादा फ्यूरियस थी लोगों के लिए। और ऐसे में जब हिटलर सामने आया, ऐसे में जब हिटलर सामने आया तो हिटलर ने एक पार्टी को ज्वाइन किया। हिटलर ज्वाइंड किसको? जर्मन वर्कर्स पार्टी। नोट करिएगा, जर्मन वर्कर्स पार्टी को उसने ज्वाइन किया। इसी का बाद में लेटर ऑन, लेटर ऑन इसी का वो क्या बन गया, हेड बन गया। तब उसका नाम रखा गया national socialist, national socialist German workers party, German workers party. और बाद में इसी पार्टी को हम लोग फेमसली नाजी पार्टी के नाम से जानने लगे। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया बताइए। अब नाजी पार्टी का किस प्रकार से यहां पर रोल बना, किस प्रकार से उनकी पहुंच बन, पहुंचती है मतलब Germany के अंदर, वो हम लोग यहां पर लिखते हैं। ये लिख लिया। Please give the next heading, rise of, please लिखिएगा अगली heading, rise of Nazi party in German politics, rise of Nazi party in German politics, in German politics. अब एक बात, एक बात जो है जो मैं हमेशा कहता हूं वो ये कि कभी भी आपको हताश नहीं होना चाहिए कि अरे सर नहीं होगा, मैं आईएएस नहीं बन पाऊंगा, ऐसे हताश मत हो, क्योंकि ये एग्जाम ही ऐसा है। अगर इतना आसान होता तो हर कोई आईएएस हो जाता। ये गेम है जो आपकी मेंटल कैपेबिलिटीज को चेक करता है, फिजिकल कैपेबिलिटीज नहीं, मेंटल कैपेबिलिटीज। भाई आपके दिमागी संतुलन को, आपकी दिमागी शक्ति को, दिमागी पावर को आपके ही चेक करता है। ये एग्जाम ऐसा है। और कभी आप इस एग्जाम में मेंटली हार गए तो आप चाहे सर के बल खड़े हो जाएं, आप इस एग्जाम को नहीं निकाल पाएंगे। इसलिए इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए आपको मेंटली बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। कभी ये मत कहो कि नहीं होगा, रो मत, do not cry, do not cry. Every time मैं यही बोलता हूं, कभी मत रो, क्योंकि कुछ भी इस जिंदगी में ना, कुछ भी वो परेशानी नहीं है, कुछ भी परेशानी नहीं है। हर एक चीज आपके लिए एक चैलेंज होना चाहिए, परेशानी नहीं होनी चाहिए। क्योंकि यार अगर वो आईएएस बन सकता है तो आप भी बन सकते हो, आप भी आटा खाते हो, वो भी आटा खाता है। समझ में आ रहा है? ये मैसेज हमको हिटलर देता है, और कैसे दे रहा है वो जरा समझिए। यहां पर थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कैसे वो जर्मन पॉलिटिक्स में बढ़ता है, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट। पहला पॉइंट, पहला point very very important, very important. 1928 के इलेक्शंस में, जब 1928 इलेक्शंस हुआ तो Nazi party got only 2.6% votes, सिर्फ 2.6% वोट्स ही इसको मिले, ठीक है। लेकिन अगर यहां पर वो कहता कि अरे भैया हमसे नहीं होगा, हम नहीं कर पाएंगे, तो कभी भी हिटलर आगे नहीं बढ़ पाता। एक तरह से ये इसका फेलियर था, पहली बार में फेल हो गया 1928। उसके बाद 1929 में आपको पता है मैंने बताया क्या, बी पॉइंट 1929 में आ गया ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन, और इस ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन को उसने फायदा, अपॉर्चुनिटी की तरह देखा। This was the opportunity for, this was the opportunity. देखो कितना इंपॉर्टेंट मैसेज है, कहानी देखो कैसे बन रही है। फेलियर पहला स्टेप, दूसरा अपॉर्चुनिटी। क्या हुआ यहां पर 1928-9 में ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आया। जब ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आया तो हिटलर ने लोगों से कहा क्या बात है, लोगों ने कहा तकलीफ बहुत है, तो उसने कहा कोई दिक्कत नहीं, मैं हूं ना। और फिर उसने कहा कि भैया जो भी Germany में खुशहाली थी मैं वापस ले आऊंगा, ठीक है, और Germany में ऊपर जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल थोपी गई है मैं इस ट्रीटी ऑफ वर्साइल को अंडू कर दूंगा, मतलब खत्म करवा दूंगा। बड़ी अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें हिटलर ने करी और लोगों का विश्वास हिटलर पे बन गया। क्या बात है, ऐसा तो लोग हिटलर को मसीहा मानने लगे थे, यार ये हमारी दिक्कतों को दूर कर देगा। उसने कहा कोई भी फॉरेन इंटरफेरेंस नहीं होने दूंगा Germany के अंदर। उसने कहा कि हर लोगों को नौकरी मिलेगी, घर घर नौकरी दूंगा, बुला बुला के नौकरी दूंगा, तुम भी नौकरी ले जाओ। लोग उसकी बात से बड़े प्रेरित हो गए कि क्या बात है।
1929 ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन को उसने क्या किया, अपॉर्चुनिटी बनाई और इससे उसने यहां पर प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। प्रोपेगेंडा, क्या प्रोपेगेंडा किया था, इसके चार पॉइंट्स हैं, अभी बताता हूं आपको, लेकिन अभी स्टार लगा लो, ठीक है। एंड फाइनली देखोगे point number C, point number C 1932 में, 1932 में इतने प्रोपेगेंडा करने के बाद जाहिर सी बात थी नाजी को जीतना ही था, यहां नाजी पार्टी जीत जाती है। Nazi party wins, very important. और नाजी पार्टी को यहां पर 37% ऑफ दी वोट्स मिलते हैं, 37% वोट्स जो हैं वो यहां पर नाजियों को मिलते हैं। देखो 2.6% से जो जर्नी उसकी 37.6% तक गई, वो आप यहां पर देख पा रहे हैं। यहां पर फाइनली क्या हुआ, finally you find success, success ये आप देख पा रहे हैं, failure, opportunity, success. Clear, clear, बात समझ में आ रही है? बात क्लियर आ रही है कि नहीं क्लियर हो रही है? यहां तक बातें क्लियर हुई। चलिए अब देखते हैं कि हिटलर ने वो कौन-कौन से प्रॉमिसेस किए थे, वो कौन-कौन से प्रोपेगेंडा किए थे। प्रॉमिस ही था ना, अरे कसम ही तो दी थी, प्रोपेगेंडा किया था उसने, बोला कसम था कि मैं कसम खाता हूं मैं Germany को वो राष्ट्र बनाऊंगा जो Germany पहले था इतिहास में। भाई यहां पर जो लोग इसको अपना चैट बॉक्स बना के रखे हैं उनसे मैं विनती करता हूं कि ये सब ना करें, अच्छा नहीं लगता है आप लोगों के लेवल पे, है ना। क्या क्या प्रोमिसेस थे, क्या क्या प्रोपेगेंडा था जो हिटलर ने किया, चलिए देखते हैं। लिखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। फर्स्ट बना लीजिए चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। चलिए लिखिए। पहला, पहला फर्स्ट, हिटलर बहुत ज्यादा वर्ड्स और स्पीचेस से पावरफुल था। वो अपने वर्ड्स, अपने स्पीचेस के लिए जाना जाता था कि हिटलर की वर्ड्स और उसके स्पीचेस बहुत ही ज्यादा क्या हैं, पावरफुल हैं। तो उसने ऐसे बहुत सारे स्पीचेस दिए, बहुत सारे ऐसी बातें करी जिससे लोग जो है काफी क्या हो गए, पावरफुल थे। तो उससे लोग क्या हो गए, लोग उससे इन्फ्लुएंस हो गए, इन्फ्लुएंशियल। तो बहुत सारे प्रोमिसेस किए उसने। पॉइंट नंबर बी, फिर उसने बोला लोगों को कि मैं Germany को एक स्ट्रांग नेशन बनाऊंगा, मैं Germany को एक एक स्ट्रांग नेशन बना के दूंगा तुम लोगों को, मुझे वोट दो, मुझे जिताओ, मैं Germany को एक बहुत स्ट्रांग नेशन बनाऊंगा, उसने ये बोला। फिर उसने कहा कि जो भी ट्रीटी ऑफ वर्साइल में चीजें हुई थी, आई विल अनडू देम। देखिएगा, undo the changes, undo the changes made by Treaty of Versailles. अब याद करो ट्रीटी ऑफ वर्साइल के क्या क्या प्रोविजन थे, पढ़ा चुका हूं आपको कि Germany की लैंड, Germany की टेरिटरी, Germany की रिसोर्सेज 75% of the iron resource, 26% of the coal resource ले लिए गए थे। राइनलैंड को ऑक्यूपाई कर लिया गया था, Germany को डीमिलिटराइज कर दिया गया था और Germany को कहा था कि जो भी वर्ल्ड वॉर वन में नुकसान हुआ है उसका आप उसका कॉम्पनसेशन पे करिए। ये सब चीजों को हिटलर कह रहा था कि मैं खत्म करा दूंगा। इससे अच्छी बात क्या थी लोगों के लिए? क्लियर? फिर उसने कहा, लोगों के दिल पे उसने हिट किया और उसने कहा लोगों की डिग्निटी को मेंटेन रखूंगा, डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल। भैया ये सब तो बातें उसने करी ना। फिर उसने कहा भाई हर आदमी की जो डिग्निटी है वो मेंटेन रहेगी, dignity of the individual be maintained, ये उसने बोला। फिर उसने कहा कि सब लोगों को एम्प्लॉयमेंट दूंगा। लोगों ने कहा क्या बात कर रहे हो? उसने कहा हाँ, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा हो गया था, ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन से भी, ट्रीटी ऑफ वर्साइल से भी, अनएम्प्लॉयमेंट दे दूंगा। और फिर उसने कहा आखिरी में कि मैं कोई भी फॉरेन इंटरफेरेंस नहीं होने दूंगा। लिखिएगा पॉइंट नंबर ई के बाद एफ, नो फॉरेन इंटरफेरेंस। इसका मतलब ना ब्रिटेन ना फ्रांस कोई भी अब Germany के ऊपर दखल नहीं देगा। No foreign interference, no foreign interference. Clear? Clear हो गया? तो एक तरह से हिटलर जो है यहां पर लोगों के लिए सेवियर बन के निकला, लोगों के लिए मसीहा निकल गया, लोगों ने इसको बहुत पावर दी, बहुत सपोर्ट किया और इस वजह से हिटलर जो है, हिटलर कम्स टू पावर। लिखिएगा प्लीज, नोट कर लीजिए, लिखिए, because of all these all these promises, because of all these promises and propaganda, please note, लिख लीजिए, because of all these promises and propaganda, Hitler got lot of support, support from the people. Hitler got lot of support from the people, and this is how he comes into power. Hindi में लिख लीजिए, इन्हीं वादों और प्रोपेगेंडा की वजह से हिटलर को लोगों ने बहुत प्यार दिया, सपोर्ट किया और इस इस वजह से हिटलर पावर में आ गया।
लेकिन हिटलर ने ये सब पावर्स, ये प्रोमिसेस फुलफिल किए कि नहीं किए, ये अभी हमारा आगे का लेक्चर अब बताएगा। नाउ प्लीज सी, जब हिटलर यहां पर गद्दी पे बैठ गया तो हिटलर ने सबसे पहला काम क्या किया? सबसे पहला काम उसने किया कि उसने डेमोक्रेसी खत्म करके डिक्टेटरशिप ले आया। लिखिएगा, अब हिटलर पावर में है, हिटलर इन पावर, और जब हिटलर पावर में है तो सबसे पहला काम, जैसे मैं आपको बता रहा हूं, फर्स्ट पॉइंट लिखिएगा, ऐसे बना लीजिए मेरे साथ साथ, कि अभी तक Germany के अंदर क्या थी? डेमोक्रेसी थी, और उसने डेमोक्रेसी को खत्म करके डिक्टेटरशिप ले आया, डिक्टेटरशिप ले आया। भाई जाहिर सी बात है वो चाहता भी था, लेकिन ये डिक्टेटरशिप आई कैसे? सवाल ये है हाउ, सवाल ये है हाउ। इसके लिए सब लोग चार पॉइंट लिख लें, काफी इंपॉर्टेंट है, ओनली फोर पॉइंट्स। चलिए, number one, number one, president Hindenburg ने सबसे पहले हिटलर को चांसलरशिप ऑफर कर दिया कि आप जो है वो चांसलर बन जाइए। तो थर्टीएथ जनवरी नाइनटीन एटी, थर्टीएथ जनवरी 1933 को लिखिएगा, फर्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं, थर्टीएथ जैन 1933 जो प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग थे, जो प्रेसिडेंट थे कौन? हिंडनबर्ग, उन्होंने चांसलरशिप ऑफर कर दी किसको? हिटलर को। और हिटलर जो है यहां पर क्या बन गया? चांसलर बन गया। जो वो चाह रहा था वो यहां पर हो गया। अब हिटलर जब गद्दी बैठता है, जब वो चांसलर बन जाता है Germany का, तो उसका पहला स-, पहला उसका सपना यह है, पहला काम यही था कि कैसे मैं डेमोक्रेसी खत्म करके डिक्टेटरशिप ले आऊं। वो ऐसा सोच ही रहा था, तभी जर्मन पार्लियामेंट में आग लग जाती है। जर्मन पार्लियामेंट कॉट फायर। अब सोचो, वो वैसे ही पार्लियामेंट खत्म करना चाहता है, वो वैसे ही डेम-, डेमोक्रेसी खत्म करना चाहता है, और ऐसे हालात में पार्लियामेंट पे आग, पार्लियामेंट में आग लग गई। अपने आप यहां पर अब कुछ हुआ, आग लग गई। पॉइंट नंबर सी, इसको लेकर तहकीकात हुई और यहां पर एक डिक्री था, आती है, ये जर्मन पार्लियामेंट में आग लगती है ऑब्वियसली 1933, सेम फरवरी 1933 में, लास्ट फेब में 1933 में फायर डिक्री आती है। फायर डिक्री, फायर डिक्री मतलब एक ऑर्डर आता है एक तरह से, फायर डिक्री जो हम लोग कोर्ट्स में डिक्री बोलते हैं कि हाँ भाई एक तरह का ऑर्डर यहां पर आ गया, ठीक है। तो फायर डिक्री यहां आती है और इस फायर डिक्री ने it suspended, it suspended all the civic rights of the people, It suspended all the civic rights of people. कौन कौन से civic civic rights civic rights of कौन से? Liberty, civic rights of liberty, press and freedom, liberty, press, freedom. अब सोचो सारे राइट्स जो थे फ्रीडम के खत्म हो गए, प्रेस खत्म, लिबर्टी खत्म, तो डिक्टेटरशिप तो आ गई। और एक आखिरी पॉइंट बचा था और वो ये कि उसने एक इनेबलिंग एक्ट पास किया, प्लीज नोट करिएगा, थर्ड मार्च 1933 को, थर्ड मार्च 1933 को उसने एक इनेबलिंग एक्ट यहां पास किया, इनेबलिंग एक्ट, ठीक है। और इस इनेबलिंग एक्ट के तहत क्या हो गया, डिक्टेटरशिप स्टैब्लिश हो गई in Germany, dictatorship established in Germany. Clear? Clear? ये पॉइंट क्लियर हो गया सब लोगों को, किस प्रकार से डिक्टेटरशिप यहां पर स्टैब्लिश हुई। अब जब डिक्टेटरशिप यहां बन गई, अब जिस तरह के प्रोमिसेस उसने करे थे कि मैं Germany को वैसा देश बनाऊंगा जैसे प्रकार के उसने प्रोमिसेस किए थे, अब उसका समय आ गया था क्योंकि अब वो चांसलर बन चुका है। तो भैया सबसे पहली बात कि Germany की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की जिम्मेदारी, कि Germany बहुत इकोनॉमिकली प्रॉस्पेरस हो, प्रॉस्पेरिटी, इसकी जिम्मेदारी हिटलर ने एक व्यक्ति को दी जिसका नाम था हजालमर छैचिट। हजालमर छैचिट, ऐसे ऐसे नाम है क्या बताऊं मैं, लिख लो हजालमर छैचिट। हजालमर छैचिट क्या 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 कहना था इनका, भाई साहब का क्या कह रहे थे ये? हजालमर छैचिट कह रहे थे कि भैया हमको जो इकोनॉमी चलानी है ना कंट्री, तो सबसे पहले चीज है कि जो वॉर हो रही है ना, वॉर में पार्टिसिपेट मत करो, ठीक है। तो उसने कहा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई और उसने कहा सबसे पहले कि भैया आप जो है वो लड़ाई यहां पर बंद कर दीजिए, स्टॉप फाइटिंग। उसने कहा स्टॉप फाइटिंग, पहले तो लड़ना बंद कर दीजिए, और दूसरा उसने कहा कि इकोनॉमी के लिए, इकोनॉमी के लिए फुल प्रोडक्शन, फुल प्रोडक्शन और फुल एम्प्लॉयमेंट की थ्योरी पे काम होना चाहिए। क्या मतलब हुआ इसका? देखो यार सीधी सी बात है, आसान सी भाषा है। क्या कि अगर आप कोई चीज फुल लेवल पे प्रोडक्शन करोगे, पूरी जोर पे आप प्रोडक्शन कर रहे हो, तो भाई अगर फुल प्रोडक्शन हो रहा है तो इसका मतलब आपको ज्यादा लोग चाहिए होंगे उसको प्रोड्यूस करने के लिए, तो इसका मतलब यह है कि आप ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट दोगे, ठीक है ना, ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट दोगे। तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की जिम्मेदारी यहाँ पर, रिस्पॉन्सिबिलिटी वो हिटलर ने किसको दी? वो हिटलर ने हजालमर छैचिट को दी। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की किसको दी गई? हजालमर छाछठ को। इसके दो पॉइंट्स हैं, पहला स्टॉप फाइटिंग और दूसरा इकोनॉमी को चलाओ फुल प्रोडक्शन और फुल एम्प्लॉयमेंट पे। और यहां तक तो बात सही थी, लेकिन अब क्या हुआ कि अच्छा, इसी बेसिस पे फुल प्रोडक्शन और फुल एम्प्लॉयमेंट के बेसिस पे बहुत सारे प्रोजेक्ट जो है वो Germany में चले, जैसे कि स्टेट हाईवेज, है ना। आज भी आप देखोगे तो बहुत सारी जर्मन कार्स बड़ी फेमस हैं, है ना। स्टेट हाईवेज जैसे कि not state highways, super highways, in fact super highways जो आज आप देखते हो Germany के अंदर सुपर हाईवेज, वो यहीं की देन है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फॉक्सवैगन, ये जो कार आप जानते हो सुनते होगे, ये सब उसी वक्त की देन है। तो हजालमर छाछठ ने कहा कि लड़ाई मत लड़ो। हिटलर ने कहा अरे भैया पगला वगला गया क्या, कौन क्या बात कर रहा है ये? हिटलर ने कहा अरे भैया ये हमारे साथ बगावत कर रहा है, इसको हटाओ यहां से। तो उसने इस पॉइंट पे जब हजालमर छाछठ ने स्टॉप फाइटिंग का बोला कि भैया लड़ना छोड़ दो, हिटलर ने कहा इनको निकाल दो। Hitler decided to throw him out, उसको बाहर निकाल दिया। क्यों? क्योंकि हिटलर कह रहा था भैया हमने लोगों से प्रॉमिस किया है और लोगों को Germany को वो नेशन बना के देना है, इसलिए हम तो लड़ेंगे। तो हिटलर ने कहा कि नहीं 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 नहीं, लड़ाई तो होगी, और यहां लड़ाई के लिए वो बोलता है कि हम फर्दर लड़ाई लड़ेंगे। और ऐसे में हजालमर छाछठ को यहां पर क्या किया, उसको बाहर निकाल दिया गया। हिटलर लड़ने को तैयार था। ये था उसकी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी का पॉइंट, किस प्रकार से वो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी लाने वाला था। फिर उसने एक, एक वादा और किया था, याद करो, एक वादा और किया था, क्या? फॉरेन इन्फ्लुएंस, कि मैं Germany पे किसी और का फॉरेन इन्फ्लुएंस नहीं होने दूंगा, ठीक है ना, ठीक है। प्लीज लिखिए फॉरेन इन्फ्लुएंस, फॉरेन इन्फ्लुएंस या फॉरेन पॉलिसी। हिटलर की फॉरेन पॉलिसी क्या बनी? लोग नहीं बोले, लोग क्यों बोलेंगे? लोग नहीं बोले भाई। पहले लोगों को लगा ना बढ़िया कर रहा है, हमारे लिए कर रहा है, अच्छा करेगा भैया, जो करेगा अच्छा करेगा, अच्छा करेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, है ना। चांसलर क्या है, देखो चांसलर जैसे हमारे यहाँ पीएम की पोस्ट है, वैसे Germany मान लो चांसलर हो गया, समझने के लिए आसान भाषा में, ठीक है, क्लियर। अब फॉरेन पॉलिसी क्या थी, please make these four points very very important. क्या क्या फॉरेन पॉलिसी थी? नंबर वन, सबसे पहले जो लीग ऑफ नेशंस था, जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद बना था, लीग ऑफ नेशंस से उसने अपने आप को विड्रॉ कर लिया। Hitler withdrew.
हिटलर अपने आप को लीग ऑफ नेशन से निकाल देता है। याद करो, जैसे यूनाइटेड नेशंस आज के टाइम पे है, वैसे ही पहले 1919 world war, first world war के बाद लीग ऑफ नेशंस बनाया गया था। बट चूंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर हो गई थी और लीग ऑफ नेशंस अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा करने में या अपने ऑब्जेक्टिव को, आ, उसको, उसको फॉलो करने में वो असफल रहा, इसलिए लीग ऑफ नेशंस को बाद में खत्म कर दिया गया और उसकी जगह यूनाइटेड नेशंस एग्जिस्टेंस में आया। ठीक है, तो पहला जो फॉरेन पॉलिसी था, चूंकि उसने, उसने वचन दिया था कि मैं फॉरेन इंटरफेरेंस कंट्रीज हटा दूंगा, तो उसने सबसे पहले अपने आप को लीग ऑफ नेशंस से विड्रॉ कर लिया, नंबर वन पॉइंट। ठीक है, दूसरा, एज प्रॉमिस्ड उसने राइनलैंड रीऑक्यूपाई कर लिया। जो राइनलैंड चला गया था उसके हाथ से, Germany के हाथ से, रीऑक्यूपाइड व्हाट, राइनलैंड। अपनी आर्मी की मदद से उसने राइनलैंड को दोबारा से रीऑक्यूपाई कर लिया। फिर उसके बाद उसने ऑस्ट्रिया और Germany को यहां पर कंबाइन कर लिया। कंबाइंड, कंबाइंड, अब देखो उसकी ताकत बढ़ रही है, किसको, Germany को ऑस्ट्रिया के साथ उसने कंबाइन कर लिया, यानी कि अब उसकी पावर यहां पर और बढ़ रही है। ठीक है, एंड पॉइंट नंबर डी, फिर क्या किया उसने, उसने एक नारा दिया, one people one empire, one people one empire one leader. ये नारा उसने दिया कि भैया एक, एक सब लोग समान, one one people one empire one leader. This was the नारा ऑफ हिटलर। ठीक है, इसके अलावा उसने सुदंतल लैंड को भी रीऑक्यूपाई कर लिया। पॉइंट नंबर ई, रीऑक्यूपाइड क्या, सुदंतल लैंड, ये भी चला गया था Germany के हाथ से और उसने सुदंतल लैंड को भी रीऑक्यूपाई कर लिया। यानी कि उसने राइनलैंड वापस ले लिया, Germany की टेरिटरीज वापस उसने ऑस्ट्रिया को फिर मिला लिया, फॉरेन इन्फ्लुएंस उसने कम कर दिया। ये सब चीजें वो जो है यहां पर करता चला जा रहा था और इस तरह से यहां चीजें बढ़ रही थी। क्लियर है? ठीक है ना। तो हिटलर ने चूज किया था कि वो लड़ाई लड़ेगा। हिटलर ने चूज किया कि हम लड़ाई लड़ेंगे। तो पहले हिटलर कह रहा था ना कि भैया, हजारवां छाछठ ने कहा कि हम लड़ाई नहीं लड़ना चाहिए, तो हिटलर ने यहाँ पर कहा कि नहीं भैया, ये क्या बकवास बोल रहा है, हम तो लड़ाई लड़ेंगे, क्योंकि लड़ाई लड़के ही हम अपनी टेरिटरी को वापस ला सकते हैं और अपनी कंट्री को इकोनॉमिक क्राइसिस से निकाल सकते हैं। हिटलर अपने एक्सपेंशन को यहाँ पर आगे बढ़ाता है और अब जब आगे बढ़ाता है तो कहानी शुरू हो जाती है वर्ल्ड वॉर टू की। यहीं से उसने वर्ल्ड वॉर टू करवा दी। अरे भाई साहब सोचो, एक आदमी ने वर्ल्ड वॉर टू करवा दिया, इससे बड़ी बात क्या होगी। अकेला आदमी वर्ल्ड वॉर टू करवा रहा। प्लीज सी, सब कुछ ठीक था, चलो ठीक है, Germany आप कब्जा नहीं चाहते, अब Germany का एक्सपेंशन करने लगा वो, क्योंकि लोगों से प्रॉमिस कर रखा था। फर्स्ट सितंबर 1939 को क्या हुआ, फर्स्ट सितंबर 1939 हुआ क्या इस दिन? हुआ ये कि Germany ने अटैक कर दिया था। Germany ने अटैक कर दिया किस पे? पोलैंड पे। Germany ने अटैक किया किस पे? पोलैंड पे। जब Germany ने पोलैंड पे अटैक किया तो पोलैंड को सपोर्ट करने के लिए यहां पर अटैक किया, कब्जा भी कर लिया। तो इसके अगेंस्ट में यहां पर फ्रांस और इंग्लैंड आ जाते हैं। फ्रांस प्लस इंग्लैंड ये लोग सामने आते हैं। तो यहां से शुरू हो जाती है beginning of World War Two. This is the beginning of World War Two. जब भी आपको इस तरह रशिया यूक्रेन लड़ाई, अगर कभी कोई सपोर्ट कर दे यूक्रेन को पीछे से, और फिर रशिया, फिर जाहिर सी बात है कोई रशिया करेगा कोई यूक्रेन करेगा, वर्ल्ड दो पावर ब्लॉक्स में डिवाइड हो जाएगा। यही यहां पर हुआ। Germany ने अटैक किया पोलैंड को, पोलैंड पे कब्जा लिया, इसके अगेंस्ट यहां पर खड़े हो गए फ्रांस और England. This was the beginning of the World War Two. ठीक है ना, क्लियर है। अब सितंबर 1940 में जब इधर आप देखोगे तो भाई यहां पर फ्रांस और इंग्लैंड आ गए। इस साइड क्या हुआ, 1940 में Germany ने एक त्रिपार्टाइट पैक्ट किया। एक त्रिपार्टाइट पैक्ट यहां पर हमको देखने को मिलता है। और इस त्रिपार्टाइट पैक्ट में उसने दो कंट्रीज के साथ समझौता किया, एक तो Germany खुद था ही, और साथ में जापान और इटली को भी वो अपने साथ जोड़ लेता है। इसको हम लोग बोलते हैं यहां पर त्रिपार्टाइट पैक्ट, जो Germany ने यहां पर किया था। बट 1941 में एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर देता है हिटलर, और शायद वहीं से वो चीजों को बर्बाद करना शुरू कर देता है। नोट करिएगा 1941, और 1941 में ये था, ही अटैक्ड, ही अटैक्ड या हिटलर अटैक्ड लिखिएगा, Hitler attacked Soviet Russia, Soviet Russia को अटैक कर देता है। This was the blunder, this was the blunder of, लिखिएगा ब्लंडर ऑफ या ब्लंडर बाय हिटलर। क्यों, वाई, इसको समझ लेते हैं। देखो यार, ये है आपका मान लो क्या Germany, इधर आपका क्या है ब्रिटेन, इधर आपका क्या हो गया, this is your Soviet Russia. अब ब्रिटेन के साइड से ऑलरेडी बॉम्बार्डिंग हो रही है, you are already fighting on one front. Germany यहां पर था और Germany एक एंड पे ऑलरेडी लड़ रहा है ब्रिटेन से, और अब दूसरा मोर्चा भी आपने खोल लिया सोवियत रशिया से। This was the blunder. कभी भी लाइफ में ऐसा मत करिए। अभी आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस की तैयारी करिए, कोई और मोर्चा मत खोलिए, क्योंकि आप ऑलरेडी एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं, वो है आईएएस की एग्जाम की तैयारी करना।
This was the mistake done by Hitler. देखो history कैसे हमको मैसेजेस देती है। हिटलर की गलती क्या है? आप ऑलरेडी एक फ्रंट पे लड़ रहे हो यार, ब्रिटेन की तरफ से बम्बार्डिंग हो रही है, आप ऑलरेडी अपना मोर्चा खोले हुए हो, क्या जरूरत थी इस वक्त रशिया की तरफ, सोवियत रशिया की तरफ अटैक करने के लिए? अब दोनों तरफ से यहाँ पर हमले होने लगे और यहीं पर हिटलर की गलती थी। This was the blunder by Hitler. और आप देखोगे कि रशिया, सोवियत रशिया ने हिटलर को स्टालिनग्राड पे हराया भी दिया। Defeats Germany at Stalingrad, note करिएगा, और उस पे यहां पर कब्जा कर लिया सोवियत रशिया ने। ठीक है, क्लियर। अब यहां पर अब यहां पर एक बात समझने वाली है कि ये तो हो गया, लेकिन अमेरिका कहां रह गया भाई? अमेरिका कैसे इससे दूर है? America wanted to remain aloof. America इस वर्ल्ड वॉर में नहीं पड़ना चाहता था। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने वर्ल्ड वॉर वन से काफी सीख ले रखी थी। उसको याद है कि वर्ल्ड वॉर वन में जब उसने पार्टिसिपेट किया तो काफी बुरे इंपैक्ट देखने को मिले देर सवेर। 1929 में ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन भी आ गया था, इसलिए वर्ल्ड वॉर टू से वर्ल्ड यूएसए जो है एकदम wanted to remain aloof. Note करिएगा, USA wanted to remain aloof from World War Two. वो वर्ल्ड वॉर टू से यहां पर अलूफ रहना चाहता था, लेकिन बट ऐसा हो नहीं पाया। क्यों? क्योंकि जापान ने जो यूएस का यहां पर पर्ल हार्बर था, ऊपर चक्कर काटने लगा पर्ल हार्बर के, घूम रहे हैं, क्या जरूरत है, क्या जरूरत है? जापान जो है वो यूएस के जो यहां पर बेस था पर्ल हार्बर, उस पर यहां पर वो अटैक कर देता है, ठीक है। और इसी वजह से क्या हुआ, जब यहां पर ये अटैक करता है, so this was basically what, यहीं से USA entered in war. USA की एंट्री यहां से वॉर में हो जाती है। War ended with two things, war ended with two things. क्या क्या चीजें? पहला, number one, dropping of bomb on Hiroshima, Hiroshima and Nagasaki. Hiroshima पे बॉम्ब गिराया जाता है, dropping of bomb at Hiroshima. और दूसरा, Germany lost. Germany फिर हार जाता है और हिरोशिमा पे बॉम्ब्ड, बॉम्बिंग कर दी जाती है और इस तरह से वर्ल्ड वॉर टू जो है वो एंड हो जाता है। क्लियर? ट्रिपार्टाइट का मतलब सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि वो स्लेवरी सिस्टम था फ्रांस का, अफ्रीका का। ट्रिपार्टाइट मतलब त्रिपार्टाइट, तीन पार्टीज। तो कभी कुछ ऐसा होगा तो यहां पर ये त्रिपार्टाइट आप लिख सकते हो। क्लियर है? Now coming on to the last and final part of this chapter. 1945 में वर्ल्ड वॉर टू एंड होती है, प्लीज लिखिएगा। अब कहानी याद करिए, Germany हार गया है और जब मैंने आपको लेक्चर की स्टार्टिंग कराई थी, शुरू करी थी, तो वहां मैंने आपको बोला था कि हेलमुत अपने माँ बाप को बात करता हुआ सुन लेता है। उसके फादर नाजी पार्टी को बिलोंग करते हैं, यानी हिटलर की पार्टी को बिलोंग कर रहे होते हैं। और अब यहां हमको देखने को मिलता है कि हिटलर या उसकी पार्टी ने जो भी अत्याचार, जिस प्रकार का बिहेवियर ज्यूज के साथ किया था, अब चूंकि हिटलर मर गया है, उसके प्रोपेगेंडा मिनिस्टर गॉबल उसने सुसाइड कर लिया है, तो अब उसके बाप को लग रहा था कि जिस प्रकार का बिहेवियर ज्यूज के साथ हुआ था वैसा ही बिहेवियर अब अलाइड पावर्स हमारे साथ करेंगी। और मैंने कहा आपको कि उसके लिए एक इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल यहां पर फॉर्म किया गया था 1945 में। देखिएगा 1945 वर्ल्ड वॉर टू एंडेड, और जब वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ तो इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल यहां पर फॉर्म किया गया। जो भी हॉरर्स थे जो नाजीज ने किए थे, उन नाजीज को ट्रायल करने के लिए 11 नाजीज को यहां पर सेंटेंस्ड कर दिया गया। 11 नाजीज को। और सिर्फ 11 को क्यों किया? क्योंकि ऑलरेडी वॉर बहुत हॉरिफिक थी, बहुत लोग मरे थे। दिस वाज बेसिकली सिंबॉलिक कि हमने नाजीज को पनिश किया। और ये जो है कहाँ हुआ था, as I told you, Nuremberg में हुआ था। और इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, न्यूरेमबर्ग ट्रायल। कहानी याद आ रही है कि नहीं आ रही है? हमेशा कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं आपको पीछे से जोड़ दूं, पूरे मतलब कहानी सुनाई, अब उसका आपको रियल चीज यहां पर समझ में आ गया। ये बात समझ में आ गई, यहां तक कहानी क्लियर हो गई। अब बात ये आती है कि सर ज्यूस के खिलाफ हिटलर ने कौन-कौन से ऑफ, या इस वॉर में किन-किन ऑफेंसेस के लिए इस ट्राइब्यूनल के अंदर ट्राई किया गया। ये जो ट्राइब्यूनल है किस किस ऑफेंसेस के लिए नाजियों को या जू या हिटलर की पार्टी को ट्रायल किया गया, क्या क्या ऑफेंसेस किए थे, प्लीज लिखिएगा। लिख लीजिए, एक एक चीज बता रहा हूं, सिंपल सिंपल अलग करके लिखिएगा ऑफेंसेस, ताकि आपको एकदम एकदम क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए क्या क्या ऑफेंसेस थे। ठीक है, लिखिएगा। तीन क्राइम थे, नोट करिएगा। Crime against peace, first crime, लिखिएगा A point, crime against पीस, पहला क्राइम, शांति के खिलाफ यहां पर क्राइम हुआ। दूसरा वॉर क्राइम, वॉर की आड़ में बहुत सारे लोगों को मारा गया। And C crime against humanity, इंसानियत के खिलाफ यहां पर क्राइम किए गए, क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी। ये तीन ऑफेंसेस के लिए नाजियों को ट्राई किया गया था उस इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल के अंदर। ये सारे ऑफेंसेस आप देखोगे अगेंस्ट नाजीज किए गए। क्लियर? अगेंस्ट नाजी यहां पर ये किए गए, नोट कर लीजिए। अब बात ये आती है कि भाई ये जो हिटलर था ये क्यों यहां पर इतना अत्याचार कर रहा था लोगों के ऊपर, उसकी पार्टी की आइडियोलॉजी क्या थी, नाजीज की आइडियोलॉजी क्या थी, क्यों ज्यूज पे इतना अत्याचार हुआ, वो समझते हैं। लिखिएगा नाजी आइडियोलॉजी। तीन पॉइंट है बेटा, बस लिख लो एकदम क्रिस्टल क्लियर। ऐसा सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव तुम्हें history कहीं नहीं मिलने वाली, एकदम पॉइंट टू पॉइंट। तीन क्या आइडियोलॉजी थी? यस प्लीज, यस प्लीज लिख लीजिए ideology. First point, first point, society को रेशियल सेग्रीगेशन कर रखा था। Society was divided on the basis of race, racial segregation कर रखा था सोसाइटी के अंदर, ठीक है ना, नोट किया जाए। Society was divided on the basis of race. और इसमें आप देखोगे क्या था कि भाई कोई अगर ब्लॉन्ड आईज का था, ब्लॉन्ड हेयर का था, सॉरी, किसी की अगर ब्लू आईज थी, अब ब्लू आईज से गाना तो याद नहीं आ रहा है, ब्लू आईज हिप्नोटाइज तेरी, ये दूसरा है, ठीक है ना। तो यहां पर जिनकी ब्लू आईज थी और जिनके ब्लॉन्ड हेयर थे वो नॉर्डिक आर्यंस हुआ करते थे और उनको फर्स्ट प्रिफर्ड लोग हुआ करते सोसाइटी के वो, ठीक है ना। दे वर बेसिकली, नोट करिएगा, they were basically Nordic Aryans, Nordic Aryans. और सोसाइटी के अंदर फर्स्ट प्रिफर्ड पीपल थे ये। सबसे पहले प्रेफरेंस सोसाइटी के अंदर किसी को मिलता था तो वो इन्हीं को मिलता था, फर्स्ट प्रेफर्ड, ठीक है, फर्स्ट प्रेफर्ड। और इनको वो हिटलर जो है वो कहता था कि these are the desirable people of society, these are the desirable people of society, यानी सोसाइटी में उनको रहना चाहिए। Clear? Point number one. Point number two पे आइए, दूसरे कौन थे? Jews were considered last, Jews were considered अनडिजायरेबल या लास्ट, और ये लोग क्या थे, ज्यूज, अनडिजायरेबल कहा गया उनको कि भैया इनको सोसाइटी में नहीं होना चाहिए, ये अनडिजायरेबल लोग हैं। और इस बात को वो सपोर्ट करने के लिए वो यहाँ पर चार्ल्स डार्विन इन सब की वो थ्योरी को यहाँ पर पुट फॉरवर्ड करता था कि भैया चार्ल्स डार्विन ने कहा है, उनकी थ्योरी है Herbert Spencer, Charles Darwin, survival of the fittest, ठीक है ना, वो यहाँ पर बोलता था। जूस को यहाँ पर लास्ट कंसिडर किया गया एंड पीपल को डिवाइड किया गया on the basis of physical appearance. Point number C, people divided, people divided on the basis of physical appearance, on the basis of physical appearance note किया जाए। कोई अच्छा है, खूबसूरत है तो उसको पहले प्रेफरेंस देंगे, बाकी को बाद में। तो ये था आइडियोलॉजी नाजीज की। नाजीज ने सोसाइटी का रेशियल सेग्रीगेशन कर रखा था, यानी कि जिसके ब्लॉन्ड हेयर होंगे, जिसकी ब्लू आईज होंगी, वो नॉर्डिक आर्यंस थे और वो सोसाइटी के फर्स्ट प्रिफर्ड लोग थे, वो डिजायरेबल लोग कहलाए जाते थे। जूस सोसाइटी में जूस जो थे वो बहुत, वो अनडिजायरेबल लोग कहलाए जाते थे। बहुत सारे जूसों को मारा उसने, हिटलर ने बहुत जूस को मारा, यानी जितने जिप्सीज को, जूस को, लाखों हजारों की तादाद में यहाँ पर जूस को मारा उसने। सबसे बड़ा ध्यान कि यहाँ पर जूस क्यों इतना अफेक्ट हुए हिटलर से। Please give the heading, why Jews were affected the most. सारे क्वेश्चन का जवाब देके जा रहा हूं आपको। आप जो पूछ रहे हो ना, आपके सवाल से पहले ही यहाँ सवाल बन रहा है। देखिएगा, why Jews were affected the most, सबसे ज्यादा जूस पे अफेक्ट क्यों पड़ा? यस प्लीज बना लीजिए अगेन फ्लो चार्ट, चार इंपॉर्टेंट रीजंस क्लियर हो जाएगा। Number one, A point meaning first, पहली बात, जूस को कंसिडर किया जाता था कि उन्होंने क्राइस्ट को मारा है, they are the killer of Christ, इसलिए हिटलर जो है वो उनको पसंद नहीं करता था। Number one, Jews considered killer of Christ, इसलिए वो उनको पसंद नहीं करता था। नंबर टू, हिटलर उनको पर्सनली पसंद भी नहीं करता था। Hitler personally hated Jews. Hitler के पर्सनल रीजन भी थे। Hitler personally hated Jews, Hitler personally hated Jews, ठीक है ना। और Hitler they he wanted to eliminate them, वो उनको एलिमिनेट करना चाहता था।
क्लियर है? ठीक है ना? पॉइंट नंबर सी, फिर देखिए नंबर सी, जूस को बाइकॉट किया गया, Jews were boycotted, synagogues were burnt, Jews in fact Jews were left homeless. Synagogues क्या होते हैं? जहां पर प्रार्थना करी जाती है, ठीक है, जहां पर प्रार्थना करी जाती है वो चीज यहां पर है, नोट करिएगा, लिखिएगा Jews were boycotted, Jews were boycotted, synagogues were burnt, synagogues were burnt and Jews were left homeless, Jews were left homeless. Clear? Point number D, point number D, और ज्यूज की मास किलिंग हो रही थी, मास किलिंग यानी बड़ी तादाद में यहां पर ज्यूज को मारा जा रहा था, इसलिए आप देखोगे कि ज्यूज को यहां पर मारा गया था। ठीक है, क्लियर। अब बात यह आती है कि ज्यूज को मारने में यहां पर बड़ी ही कॉन्फिडेंशियल वर्ड्स में बात करी जाती थी, ऑफिशियल कम्युनिकेशन उनके अलग मायने से होते थे ताकि बाहर की दुनिया को पता ना चल पाए कि क्या एक्सप्लॉइटेशन, क्या एक्सप्लॉइटेशन हिटलर जो है वो ज्यूज पे कर रहा है। तो ऑफिशियल कम्युनिकेशन यहां पर बड़े ही खतरनाक तरीके से किया जाता था। आप भी सोचोगे अच्छा ऐसा क्या, देखिए जरा कैसे कैसे, प्लीज सी ऑफिशियल कम्युनिकेशन कैसे हो रहा है। नंबर वन देखना, अब अगर ज्यूज की मास किलिंग करनी, करनी, करना चाहता था, मास किलिंग बहुत बड़ी मात्रा में उनको अगर मारना है तो ज्यूज की मास किलिंग को स्पेशल ट्रीटमेंट कहा जाता था। क्या भैया स्पेशल ट्रीटमेंट होने जा रहा है, तो बाहर की दुनिया को लगेगा अच्छा इतना बढ़िया है हिटलर, स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहा है। तो मास किलिंग को नोट करिए, मास किलिंग को हिटलर स्पेशल ट्रीटमेंट बोलता था। ये सिर्फ इसलिए ताकि हॉरर्स जो हो रहे थे Germany के अंदर वो बाहर की दुनिया को पता ना चल पाए, इसलिए इस तरह के वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया। ठीक है, नंबर टू, ज्यूज की किलिंग को फाइनल सॉल्यूशन कहा जाता था। ज्यूज की किलिंग को फाइनल सॉल्यूशन कहा गया, फाइनल सॉल्यूशन। ठीक है, पॉइंट नंबर सी, अब देखो फाइनल सॉल्यूशन, हिटलर बोलेगा फाइनल सॉल्यूशन करने जा रहे हैं तो लोगों को लगेगा अच्छा बड़ी ही बात, अच्छा बात है, फाइनल सॉल्यूशन हो रहा है, है ना। जो डिसेबल्ड लोग थे उनको मारने को यूथेनेसिया कहा जाता था, किलिंग ऑफ डिसेबल्ड, क्या कहते थे उसको, यूथेनेसिया।
Point number D, gas chamber को या डिसइंफेक्शन एरिया को, गैस चेंबर को डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था। गैस चेंबर जहां पर उनको ले जाके हिटलर मार देता था, गैस चेंबर को डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था, डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था। ठीक है, जब आप कोई को ले जा रहे हैं इवैक्यूएशन में, उसमें गैस चेंबर में, तो उसको इवैक्यूएशन कहा जाता था। When people taken to gas chamber, तो ये नहीं कहते थे गैस चेंबर में मारने ले जा रहे हैं, बोलते थे कि इवैक्यूएशन करने जा रहे हैं। तो इस तरह के ऑफिशियल कम्युनिकेशन वर्ड्स यहां पर इस्तेमाल किए गए थे ज्यूज के लोगों को मारने के लिए। क्लियर है? ठीक है ना। देखो एक एक वर्ड और आता है घेटॉस। घेटॉस वो जगह थी जहां पर इन ज्यूज को रिसाइड करने के लिए छोड़ दिया जाता था, रहने के लिए। घेटॉस, घेटॉस नाम तो बता घिनी, बहुत घिन वाली जगह है घेटॉस, ऐसी जगह जूस रहते थे बेचारे। ठीक है, अब यहां पर हिटलर का टारगेट ये था कि अगर वो हिटलर वो चाहता था कि पूरे Germany को हम बदल दें, तो उसका टारगेट डेफिनेट सी बात है वो स्कूल से शुरू होगा। Target of Hitler, target of Hitler. और हिटलर के टारगेट में यहां पर क्या क्या था नोट करिएगा। हिटलर के टारगेट पे स्कूल्स, स्कूल्स, हिटलर के टारगेट पे यहां पर यूथ, और हिटलर के टारगेट पे वुमेन। ये तीनों के बारे में यहां पर एक बार मैं बता देता हूं। ज्यूस टीचर को हिटलर ने अब स्कूल से कैसे टारगेट किया? ज्यूस टीचर को हिटलर ने स्कूल से निकाल दिया। जो भी ज्यूस टीचर हुआ करती थी स्कूलों में, वहां से ज्यूस टीचर को निकाल दिया गया। नंबर टू, सेग्रीगेशन कर दिया कि कोई भी ज्यूस का बच्चा वो नॉन ज्यूस के साथ नहीं बैठेगा या जर्मन के साथ नहीं बैठेगा। ठीक है ना। तो स्कूल के कुछ पॉइंट्स हैं, आप चाहो तो यहां पर मेंशन कर सकते हो, चार पॉइंट्स हैं, देखिएगा। नंबर वन, पहला, Jews teacher, Jews teacher thrown, thrown out, पहला पॉइंट। दूसरा, सेग्रीगेशन हो गया, सेग्रीगेशन कर दिया गया क्या कि कोई भी जर्मन बच्चा, कोई भी जर्मन बच्चा वो ज्यूस के साथ नहीं बैठेंगे, ठीक है ना। उसके अलावा ज्यूस चिल्ड्रन को फिर स्कूलों से निकाल दिया गया, Jews children थ्रोन आउट, फिर उनको बाहर निकाल दिया गया। एंड देन लास्टली सबसे इंपॉर्टेंट बात जो थी वो ये कि उसने इतिहास की किताबों को बदल दिया, history बुक्स रिरिटन। और history की बुक्स में वो चाहता था कि हिटलर की तारीफें हों, हिटलर की आइडियोलॉजी को यहाँ पर बदला जाए। अब जाहिर सी बात है ना, अगर आप बच्चों को वो आइडियोलॉजी पढ़ाने लग जाओगे तो बच्चे तो बाई बर्थ चेंज हो जाएंगे। तो उसको लगा कि यार अगर हमको सोसाइटी को पूरा ऑल टुगेदर चेंज करना है नीचे से ऊपर तक, तो खाली ऊपर के लोगों को चेंज करने से कुछ नहीं होगा, हमें सोसाइटी के जड़ पर जाना चाहिए। तो उसने इस तरह से बच्चों को टारगेट करना शुरू किया। जब बच्चे टारगेट कर लिए उसने छोटे छोटे, फिर वो यूथ पे आ गया। और यूथ के लिए उसने यहाँ पर तीन, तीन कैटेगरी यहाँ पर उसने बनाई यूथ के लिए, तीन कैटेगरीज। एक उसने बनाया कि अगर कोई बच्चा टेन इयर्स की एज का है तो उसके लिए एक जंग वोक खोला गया, जंग वोक। यहां पर उसको सिखाया गया कि लड़कियां सॉफ्ट होती हैं, लड़ाई नहीं लड़ेंगी, लड़के हार्ड हार्ड होने चाहिए, लड़कों के अंदर एग्रेशन होना चाहिए, उनके अंदर वायलेंस होना चाहिए, है ना, एग्रेसिव हो, बैटल लड़े, ये सब करें। तो जंग वोक में सिखाया गया। इसके अलावा जब बच्चा चौदह साल का हो जाएगा, फोर्टीन ईयर्स का, तो उसको नाजी यूथ ऑर्गेनाइजेशन में भर्ती करा देते थे। तो उसके लिए नाजी यूथ ऑर्गेनाइजेशन यहां बनाया गया नाइनटीन, नाइनटीन ट्वेंटी टू में, ठीक है ना, ईयर लिखने की जरूरत नहीं है। और जब वो बच्चा एटीन इयर्स का हो जाएगा तो फिर मिलिट्री सर्विसेज उसको प्रोवाइड करनी है, उसको मिलिट्री सर्विस करने को मैंडेटरी कर दिया गया कि आप मिलिट्री सर्विस यहां पर प्रोवाइड करिए ही करिए। इस तरह से उसने यूथ को बदलने की कोशिश करी। देन लास्टली एंड फाइनली वो वुमेन के ऊपर आया, बोला कि भैया वुमेन को बहुत इज्जत देनी चाहिए, मैं भी बहुत देता हूं, मेरी माँ मुझे बहुत प्यारी है, ऐसा बोला। लेकिन एट द सेम टाइम फिर उसने कहा कि अगर कोई वुमेन डिजायरेबल बच्चों को जन्म देती है तो उसको हम अवार्ड करेंगे, और अगर कोई वुमेन अनडिजायरेबल बच्चे को जन्म देगी तो उसको हम पनिश करेंगे। अनडिजायरेबल का मतलब क्या था? अगर आपने ज्यूज के बच्चों को जन्म दिया, यानी आप ज्यूज हैं और बच्चों को जन्म दे रहे हैं तो आप अनडिजायरेबल हैं, उसको पनिश किया जाएगा। कोई अगर डिजायरेबल बच्चों को जन्म दे रहा है तो क्या किया जाएगा? उसको अवार्ड किया जाएगा। कैसे? अब देखो डिजायरेबल बच्चों को अवार्ड कैसे दिया जाएगा। देखो यहां पर अवार्ड का सिस्टम ये बनाया गया कि अगर कोई लेडी फोर चिल्ड्रन को जन्म देती है, फोर डिजायरेबल चिल्ड्रन को जन्म देती है, या फिर वो अगर सिक्स चिल्ड्रन को जन्म देती है, या फिर वो अगर एट चिल्ड्रन को जन्म देती है, इस बेसिस पे अवार्ड किया गया। अगर छह बच्चों को जन्म दिया, चार बच्चों को, तो आपको ब्रॉन्ज मेडल मिलेगा। आप समझ लीजिए क्या चल रहा है ये।
ब्रॉन्ज मेडल आपको दिया जाएगा। अगर आपने छह डिजायरेबल बच्चों को पैदा किया तो सिल्वर मेडल आपको दिया जाएगा, और अगर आपने एट चिल्ड्रन को जन्म दिया तो आपको गोल्ड मेडल दिया जाएगा। ये थी उसकी वुमेन की तरफ पॉलिसी। इस प्रकार से हिटलर ने यहाँ पर लोगों को टारगेट करना शुरू किया। ऑर्डिनरी लोगों का क्या रिएक्शन था? ऑर्डिनरी लोगों का रिएक्शन ये था कि बहुत सारे लोग थे जो नाजी को अप्रिशिएट कर रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि अगर नाजी को अप्रिशिएट नहीं करेंगे तो ये हमको मार देंगे। Reaction of general people, reaction of general people. दो प्रकार के लोग थे, दो रिएक्शंस थे। एक रिएक्शन था, एक रिएक्शन था कि पीपल अप्रिशिएटेड नाजीज, मतलब पहले, अभी नहीं, पहले के टाइम पे लोग अप्रिशिएट कर रहे थे, क्योंकि था अगर अप्रिशिएट नहीं करेंगे तो लोग मार देंगे। और कुछ लोग ऐसे थे जो नाजी के लिए न्यूट्रल थे, वो कुछ नहीं बोल रहे थे, मतलब इग्नोर कर रहे थे बस, क्योंकि अगेंस्ट बोलेंगे तो मारे जाएँगे। मतलब अप्रिशिएट कर रहे हैं, जय जयकार हो रही है, पोस्टर लग रहे हैं, एक फिल्म मूवी बनी थी, एक, एक पोस्ट, यहाँ पोस्टर लगवाए जा रहे हैं, मूवी, एक मूवी बनाई गई थी, या फिल्म बनाई गई थी, फिल्म का नाम है, ncert में आता है, द इटर्नल ज्यूज। ओ भाई, मूवी का नाम भी देखिए आप, द इटर्नल ज्यूज। ऐसे यहां पर एक किताब लिखी गई थी, third reach of dreams. But ये किताब जब लिखी गई ना, ये लिखी इसलिए गई थी ताकि लोगों को, दुनिया को Germany में हो रहे हॉरर्स के बारे में पता चले। ऑर्डिनरी पीपल चाहते थे कि उनके ऊपर जो अत्याचार हो रहा है वो जनता जाने, वो आउटर वर्ल्ड को पता चले। तो पीपल के एक्सपीरियंस को लेते हुए, पीपल के एक्सपीरियंस को कलेक्ट करते हुए, लोगों के एक्सपीरियंस से पीपल्स एक्सपीरियंस लिखे गए हैं इसमें। और ये किताब लिखी है शार्लॉट, शार्लॉट आपके उसमें नाम आता है C H A R O double L E T, C H A R O double L E T, Beralt, note करिएगा, Beralt, this was the name. तो इन्होंने लोगों के एक्सपीरियंस से किताब लिखी, इसको बोलते हैं थर्ड रीच ऑफ ड्रीम्स। और इसमें वो सारे हॉरर्स जो हिटलर के टाइम पे हुए थे वो दुनिया को बताए गए, ताकि दुनिया जान, लिखे गए ताकि दुनिया जान सके किस प्रकार का यहाँ पर अत्याचार जो है वो हिटलर ने लोगों के ऊपर किया था।
दोस्तों ये था पूरा चैप्टर जो यहाँ पर अब एंड हो गया। होपफुली आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। चैप्टर थ्री था ये Nazism and the rise of Hitler का। हिटलर की पूरी दास्तान मैंने आपको यहाँ पर आज सुना दी। सो दिस इज इट. और किसी प्रकार की आपको दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। Genuinely I want to know in the comment box कि आपको लेक्चर कैसा लगा। ठीक है, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में अगले हफ्ते। That's all for today from my side. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।